नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, हम लोग upsc सीएससी एस्पिरेंट्स के लिए एक बहुत ही शानदार, एक बहुत ही अहम वीडियो लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। oceanography का जो सबसे अहम और सबसे क्रूशियल टॉपिक होता है that is the oceanic currents, उसकी हम लोग एक सिंगल वीडियो, एक सिंगल मास्टर वीडियो आपके सामने लेकर के पेश हुए हैं। इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि what exactly are ocean currents, ocean currents के पीछे कौन से कौन से फैक्टर्स होते हैं जो कि इनकी फ्लो और डायरेक्शन को डिटरमाइन करते हैं, इसके इफेक्ट्स क्या-क्या होते हैं, एंड सेकंड पार्ट में हम लोग कवर करेंगे कि कौन से कौन से oceanic currents होते हैं हमारे अलग-अलग महासागरों में, फिर भले वो पैसिफिक महासागर हो, अटलांटिक महासागर हो, फिर भले वो हमारा हिंद महासागर ही क्यों ना हो, इन सभी के जो oceanic currents हैं इनको कवर किया जाएगा। इसमें बल्कि जो अलग-अलग जितने भी आपके cold oceanic currents, warm oceanic currents, इसके जो कोल्ड और वार्म oceanic currents, इसके जो कोल्ड और वार्म oceanic currents हैं, इन सभी को कवर किया जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग जो भी पढ़ते हैं आप लोग Gulf Stream, Florida current, Oyashio current, Agulhas current, Benguela current, Mozambique current, जितने भी currents हैं उन सभी currents के बारे में आपको जानकारी इस सिंगल वीडियो में दी जाएगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। ये वीडियो विशेष रूप से प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और मेंस में भी इसके हम लोग कई सारे सवाल हैं जो कि पिछले पाँच छह सालों से हम लोग देखते आ रहे हैं, अलग-अलग currents के बारे में upsc ने सवालों को पूछा है। तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं और इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए दोनों ही टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आप लोग ऐसा कर सकते हैं।
राइट सो सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि oceanography के इस पूरी की पूरी सीरीज में हम लोग आपके सामने कई सारे लेक्चर्स पेश करेंगे। ज्यादा लंबा टॉपिक नहीं है ये, लेकिन इसमें क्या-क्या चीजें कवर होने वाली हैं वो आपको सबसे पहले मैं ब्रीफली बताने वाला हूं। आज के इस पर्टिकुलर सेशन में आपके साथ मैं कवर करूंगा ये वाला टॉपिक जिसको लेकर upsc अनेकों बार सवाल पूछ चुकी है, खास रूप से जब से हमारा पैटर्न चेंज हुआ है 2013 से लेकर 2021 तक हर साल ऑलमोस्ट हमें oceanography से कोई ना कोई सवाल या तो पीटी में देखने को मिला है या हमें सवाल जो है ये मेंस में देखने को मिला ही मिला है। तो ये वाला टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है, आज इसको लेकर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। दूसरे नंबर पर इसी टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन मोर स्पेसिफिकली बात करेंगे पैसिफिक ocean, अटलांटिक ocean और इंडियन ocean के बारे में कि तीनों के तीनों आपके जो महासागर हैं इनमें आपके जो मिलने वाले currents हैं ये कौन से कौन से currents हैं। इसी के साथ जुड़ा हुआ एक छोटा सा टॉपिक होगा जो कि मैं मानूंगा कि इसी में से निकला हुआ एक छोटा सा ऑफशूट है जिसको हम लोग बोलते हैं सारगोसा सी। तो ये वाला जो टॉपिक है upsc इसको कई बार geography वैकल्पिक विषय के पेपर में पूछ चुकी है, लेकिन इट इज हाईली प्रोबेबल कि इस टॉपिक को आगे जाकर के upsc जनरल स्टडीज में भी पूछ सकती है, बिकॉज ये बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है। इसको भी मैं यहाँ पे कवर करवाऊंगा। इसके बाद जो अगले दो टॉपिक्स हैं very very highly relevant, optional में बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। Topic number 4, topic number 5, vertical and horizontal temperature distribution of ocean and vertical and horizontal distribution of oceanic salinity.
ये आपका टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन और जो आपका सैलिनिटी का डिस्ट्रीब्यूशन है, हाईली इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, और इसको लेकर सैलिनिटी के डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर सवाल जो है upsc ने जस्ट रिसेंटली पूछा था। इस दोनों टॉपिक को भी हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। फाइनली टॉपिक नंबर सिक्स की बात करेंगे तो कोरल रीफ, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट ओशियानिक रिसोर्स भी माना जाता है, इसके बारे में बात करी जाएगी। And then we will talk about the marginal seas of the world. यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारियां आपको दूंगा कि बे क्या होता है, गल्फ क्या होता है, स्ट्रेट क्या होता है, इस्थमस क्या होता है, ये सब जानकारियां आपको यहां पर अवेलेबल करवाई जाएंगी। Then we will go on to the next topic of oceanic bottom relief, जो कि वैसे तो आपको पढ़ना चाहिए after you have done geomorphology, लेकिन फिर भी हम लोग थोड़ी कोशिश करेंगे आपको समझाने की कि oceanic बॉटम रिलीफ क्या होती है और इसके क्या-क्या फीचर्स हैं। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार इसको लेकर भी सवाल पूछे जा चुके हैं। एंड लास्टली हम लोग बात करेंगे द टॉपिक ऑफ टाइड्स, जो कि टॉपिक वैसे तो काफी इंटरेस्टिंग है, लेकिन सैडली upsc ने पिछले आठ नौ साल में एक बार भी टाइड को लेकर कोई सवाल आपसे नहीं पूछा है, इसीलिए हमने प्रायोरिटी लिस्ट में उसको आखिरी में रखा है। And we will be covering it at the last of the oceanography का पूरा का पूरा टॉपिक। ऑल राइट, सो ये नाइन टॉपिक्स में हम आपकी पूरी oceanography को यहां पे समाप्त करने वाले हैं। शुरू करते हैं आज के लेक्चर को, समझते हैं कि ocean currents असल में क्या होते हैं। सो, याद कीजिए मैंने आपको क्लाइमेटोलॉजी में एक बहुत ही सिंपल चीज समझाई थी। मैंने आपको समझाया था कि विंड्स क्या होती हैं। विंड्स क्या होती हैं? विंड्स बेसिकली हवा होती है जो कि एटमॉस्फेयर के अंदर फ्लो करती है, राइट। उसी तरीके से अगर पानी जब फ्लो करता है ocean के ऊपर, तो उस पानी के फ्लो को कहा जाता है oceanic currents. It is as simple as that. Seriously बोल रहा हूं, the general movement of a mass of oceanic water in a definite direction, it is called as oceanic current, which is more और less similar to water streams flowing on the land surface of the earth. जिस तरीके से आपका बेसिकली जो लैंड सरफेस होता है अर्थ का, उसके ऊपर नदियां बहती हैं, उसी तरीके से जो आपका एक बहुत बड़ा मास ऑफ oceanic वाटर जब वो एक डेफिनेट डायरेक्शन में जा रहा हो तो उसको हम लोग एक डिफाइंड ocean current का नाम दे सकते हैं। सो अगेन अगर सिंपल परिभाषा में देखना है तो सिंपल परिभाषा क्या है? The general movement of mass of oceanic water in a definite direction is called as oceanic current. केवल इतना, केवल इतने दस बारह लफ्जों की आपकी डेफिनेशन है जो कि आपको यहां पर ध्यान रखनी है। नाउ इसका आगे जाकर वर्गीकरण भी किया गया है। इसका वर्गीकरण किया गया है कुल मिला के दो तरह के currents में। ocean currents जो है इसको तापमान के आधार पर दो तरह के currents में बांटा गया है। नंबर वन पे आपके आ जाते हैं warm currents और नंबर टू पे आपके आ जाते हैं cold currents. अगर बात करें warm currents और cold currents क्या होते हैं, नाउ warm currents जैसा इसका नाम है, ये आपके लो लैटिट्यूड्स में देखने को मिलते हैं, यानी कि ये आपके उन एरियाज में देखने को मिलते हैं जहां पर आपके जो अक्षांश है वो कम होते हैं, और ये वही वाले currents हैं जो कि लो लैटिट्यूड से हाई लैटिट्यूड्स की तरफ भी मूव कर रहे होते हैं। सिमिलरली अगर हम लोग बात करते हैं cold currents की, they flow in the high latitudes and from the high latitudes towards the low latitudes as well. So simple सी परिभाषा है कि ऑब्वियसली लो लैटिट्यूड्स के एरिया में आपको देखने को मिलेगा ज़्यादा इंसोलेशन, ज़्यादा यहाँ पर आपको गर्मी देखने को मिलती है, तो यहाँ पर पानी भी गर्म होगा, पानी गर्म होगा तो पानी के ऊपर बहने वाले currents भी गर्म होंगे, तो ये आपके लो latitudes में फ्लो करते हैं। और यही वाला जो पानी जब ये फ्लो करते करते लो से हाई की तरफ जाता है, ये warm currents ही होते हैं। सिमिलरली जो आपके हाई latitudes में फ्लो कर रहे होते हैं currents, उनको हम लोग cold currents बोल देते हैं, और वो वाले लैटि-, वो वाले भी आपके currents हाई से लो की तरफ आते हैं तो उनको हम लोग भी cold currents का ही नाम देते हैं। ये चीजें आपको समझ आएंगी जब हम लोग आगे जाके आपको समझाएंगे कि कौन से कौन सी ओशंस में कौन से कौन से currents फ्लो करते हैं। वहां पर हम लोग आपको समझाएंगे कि कौन से currents वार्म हैं, कौन से currents कोल्ड हैं, लेकिन अभी केवल इतना समझ लीजिए कि इसकी जो, अ, क्लासिफिकेशन है ये कुल मिला के दो में करी जाती है। नंबर वन आपके warm currents, नंबर टू आपके होते हैं cold currents. नाउ क्या क्या फैक्टर्स डिटरमाइन करते हैं oceanic currents की फ्लो को और डायरेक्शन को। नाउ इसमें क्या होता है, कई सारे फैक्टर्स आपके मैटर कर जाते हैं, लेकिन प्रमुख रूप से जो आपके फैक्टर्स मैटर करते हैं वो आपका ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू है। उसके बाद कुछ कुछ छोटे मोटे फैक्टर्स भी आपके डिटरमाइन करवाते हैं oceanic currents की डायरेक्शन को, जिसमें कि आपका फैक्टर नंबर थ्री और साथ में फ्रेंड्स फैक्टर नंबर फोर भी आ जाता है। फैक्टर नंबर फोर में इनफैक्ट कई सारे और छोटे-छोटे फैक्टर्स भी आते हैं, लेकिन again as I told you कि फैक्टर नंबर थ्री और फोर में जो चीजें मेंशन्ड है ये क्या चीजें हैं, ये आपकी एक तरीके से सेकेंडरी फैक्टर्स भी माने जाते हैं, लेकिन जो प्राइमरी फैक्टर्स माने जाते हैं वो केवल आपके पहले दो ही प्राइमरी फैक्टर्स माने जाते हैं जो कि oceanic currents की डायरेक्शन को डिटरमाइन करवाते हैं। फैक्टर नंबर वन की बात करूं आपके सामने, that is the pressure gradient force. अब अगेन याद कीजिए विंड्स के केस में क्या हो रहा था, कोई भी विंड है वो कौन से एरिया से कौन से एरिया की तरफ जाती है, कोई भी जो विंड है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाती है। उसी प्रकार कोई भी आपका जो, अ, कोई भी आपका जो oceanic current है वो भी आपका प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स के ही ऊपर निर्भर करता है। अब देखिए जो आपका अमाउंट ऑफ इंसोलेशन है, अगर हम बात करें कि कितनी गर्मी आपके latitudes पे आती है, तो वो आपको मालूम होगा कि हर एरिया पे वो वेरी करती है, बिकॉज इक्वेटर के ऊपर जो आपका अमाउंट ऑफ इंसोलेशन आ रहा है वो मैक्सिमम है, और जैसे जैसे आप जा रहे हैं, अ, अ, पोल्स की तरफ, तो वहां पर जाते जाते आपका जो इंसोलेशन है वो कम हो जाता है। और बिकॉज यहां पर आपको बहुत ज्यादा टेम्परेचर डिफरेंस देखने को मिलता है between the equatorial region and the polar regions, एक प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स डेवलप करेगा। सिंपल सी बात है कि अगर टेम्परेचर में डिफरेंस होगा, टी वन और टी टू में डिफरेंस होगा, तो यहां पर आने वाला प्रेशर भी अलग होगा और यहां पर आने वाला प्रेशर भी अलग होगा। वेरी सिंपल, यस। नाउ एक प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स डेवलप कर जाता है, ध्यान से सुनिए मेरी बात को, जो कि बन जाता है ट्रिगर या फिर driving force for the oceanic circulation. तो बेसिकली आपका सबसे स्टार्टिंग में एक प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स ही होता है जो कि ट्रिगर की तरह एक्ट करता है इस पूरे के पूरे पानी को मूव करवाने के लिए।
एक चीज को अलग तरीके से बोल रहा हूं, अगर प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स नहीं होगा उस केस में ओशियानिक सरफेस के ऊपर पानी मूव नहीं करेगा। यही बात हमने विंड्स के चैप्टर में कही थी, हमने वहां पर भी कहा था कि अगर प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स नहीं होगा तो आपका विंड भी मूव नहीं करेगा। सिमिलरली आपका जो पानी है वो भी पीजीएफ यानी कि प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स की वजह से ही मूव करता है। इस फैक्टर को लिखते टाइम आप यहां पे ये भी लिख सकते हैं कि अमाउंट ऑफ इंसुलेशन निर्धारित करवाती है कि क्या आपका पानी मूव करेगा या नहीं करेगा। अब देखिए, water moves due to expansion of volume from equatorial regions of higher temperature to polar areas of relatively very low temperature. अब यहां पर जहां पे आपका इक्वेटोरियल एरियाज होंगे, जहां पर आपके इक्वेटोरियल एरियाज होंगे, वहां पर क्या होगा कि टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा, सही है बात। टेम्परेचर ज्यादा होगा तो वॉल्यूम बहुत ज्यादा होगी, बिकॉज टेम्परेचर ज्यादा होगा तो पानी फैलेगा, पानी फैलेगा तो पानी मूव करेगा, और इस तरीके से ये लोअर वॉल्यूम वाले एरियाज की तरफ मूव करना स्टार्ट करता है। ये केवल इसका ट्रिगर है, आगे जाकर आप लोग इस चीज को अप्रिशिएट करेंगे और समझेंगे कि असल में एक पूरा साइकिल भी बनता है। साइकिल कैसे बनता है, वहीं पर आता है आपका दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर। अभी आपको ट्रिगर समझ आया कि क्योंकि पानी कहीं पे गर्म हो रहा है तो पानी गर्म होने की वजह से फैल रहा है और उसकी वजह से पानी मूव कर रहा है। अभी केवल इतनी सी बात को ही समझिए। नेक्स्ट आपका आता है कोरियोलिस फोर्स। अब हमने ये भी समझा कि आपकी जो विंड्स थी उसमें कोरियोलिस फोर्स एक बहुत बड़ी भूमिका निभा रहा था। इनफैक्ट आपके चक्रवातों में, साइक्लोन्स में कोरियोलिस फोर्स काफी बड़ी भूमिका निभा रहा था, जिसकी वजह से जो आपके साइक्लोन्स थे वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहे थे और सदर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज मूव कर रहे थे, करेक्ट है। इसी तरीके से कोरियोलिस फोर्स जो है ये आपके oceanic currents को भी, इनकी डिफ्लेक्शन को भी डिटरमाइन करवाता है। The rotation of the earth on its axis from west to east results in the generation of Coriolis force, जो कि oceanic currents की जनरल डायरेक्शन को भी डिफ्लेक्ट करवाता है। फॉर एग्जाम्पल, जो आपके currents फ्लो कर रहे होते हैं from the equator towards the north pole, ठीक है। अब देखिए, हम इतनी बात जानते हैं, समझ कर आए हैं कि अगर आपका कोरियोलिस फोर्स की मैं बात करूं तो ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो डिफ्लेक्शन करवाता है ये राइट हैंड साइड की तरफ करवाता है, और सदर्न हेमिस्फीयर में कोरियोलिस फोर्स जो डिफ्लेक्शन करवाता है ये लेफ्ट हैंड साइड की तरफ करवाता है। नाउ ये जो आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अगर कोई चीज नीचे से ऊपर को जा रही है तो उसको ये इस तरफ को डिफ्लेक्ट करवाएगा, करेक्ट है बात। For example, the currents flowing from the equator towards the north pole and from the north pole towards the equator, they are deflected to their right, क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट हैंड साइड की डिफ्लेक्शन होती है। सिमिलरली जो currents आपके नॉर्थ टू साउथ जा रहे हैं या फिर साउथ टू नॉर्थ जा रहे हैं लेकिन सदर्न हेमिस्फीयर में जा रहे हैं, वो लेफ्ट की तरफ डिफ्लेक्ट होंगे। आप यहां पर भी देख सकते हैं कि ये मान लीजिए आपका इक्वेटर है, तो इक्वेटर में यहां पर जो ऊपर वाले currents हैं, जो आपके नॉर्दर्न हेमिस्फीयर वाले currents हैं, उत्तरी गोलार्ध में आने वाले जो currents हैं, वो सारे के सारे इस तरीके को डिफ्लेक्ट होंगे, राइट हैंड साइड की तरफ डिफ्लेक्ट होंगे।
और जो सदर्न हेमिस्फीयर में जाने वाले currents हैं वो सारे के सारे लेफ्ट हैंड साइड की तरफ डिफ्लेक्ट होंगे। आपको जो दिशा है ये स्रोत से लेनी है, ये कहां से लेनी है? सोर्स से। ये आपका सोर्स है दोस्तों, सोर्स से आपको दिशा लेनी है। तो ये लेफ्ट हैंड साइड जा रहा है और ऊपर वाला राइट हैंड साइड जा रहा है। Hence we can say that yes, the Coriolis effect has a crucial impact on both the oceanic currents and the wind directions. और इसीलिए आप इस चीज को आगे जाके अप्रिशिएट भी कर पाएंगे कि जो आपके कोरियोलिस फोर्स की वजह से ही जो यहाँ पे साइकिल्स बन रहे हैं वो असल में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कुछ इस तरीके से बन रहे हैं, ठीक है। और जो सदर्न हेमिस्फीयर में साइकिल्स बन रहे हैं वो कुछ इस तरीके से साइकिल्स आपके पैदा हो रहे हैं। तो जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के साइकिल्स हैं, क्या मैं उनको बोल सकता हूं कि ये एक क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपको साइकिल्स देखने को मिल रहे हैं, और जो सदर्न हेमिस्फीयर के आपको साइकिल्स देखने को मिल रहे हैं ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपको साइकिल्स देखने को मिल रहे हैं। क्या आप इस, क्या आप लोग इस बात से सहमत हैं? बिल्कुल सही बात है। अब देखिए इसी के साथ जुड़ी हुई एक और चीज आती है, as you can see very clearly in this figure. यहां पर बहुत सारे currents को दिखाया गया है। जो यहां पर ये नीले रंग में दिखाए गए हैं ये असल में cold currents हैं, और जो लाल रंग में दिखाई गई हैं ये असल में यहाँ पे warm currents हैं। लेकिन ये हमारे फिलहाल डिस्कशन का पॉइंट नहीं है। आप देखिए ये जगह जगह पे साइकिल्स बने हुए हैं। ये वाला साइकिल बना हुआ है इस तरीके से, ये वाला साइकिल बना हुआ है। सिमिलरली यहाँ पर एक साइकिल बना हुआ है, yes you can see this, ये भी एक साइकिल बना हुआ है, ठीक है। सिमिलरली ये भी एक साइकिल बना हुआ है, ऑल राइट, ये भी एक साइकिल बना हुआ है। सिमिलरली अगर आप देखेंगे तो ये साइकिल असल में पूरा होता है इस तरीके से, इधर को साइकिल बना हुआ है और ये यहाँ पे आके पूरा हो रहा है, तो मैप यहाँ पे कटा हुआ है। सिमिलरली ये वाला भी आपका साइकिल बना हुआ है, ये देखिए इस तरीके से बना हुआ है। ये सारे के सारे साइकिल्स को क्या कहा जाता है? इनको geography की भाषा में जायर कहा जाता है, जी why R E भी इनको कहा जाता है। ये देखिए डिपेंडिंग अपॉन दी ocean का नाम इसको जायर का नाम दिया गया है। ये क्या है? ये अटलांटिक जायर है, लेकिन क्योंकि ये आपको उत्तर में देखने को मिलता है तो नॉर्थ अटलांटिक जायर है। ये आपको दक्षिण में देखने को मिलता है तो साउथ अटलांटिक जायर है। ये आपका इंडियन ocean का जायर है, ये नॉर्थ पैसिफिक का जायर है, ये साउथ पैसिफिक का जायर है। ये सारे के सारे जो जायर्स हैं ये किस तरीके से पैदा हुए हैं? Thanks to the Coriolis force, जो कि इस पूरे के पूरे साइकिल को कंप्लीट करवाते हैं, डिफ्लेक्शन करवाते हैं, उसी वजह से ये वाले जायर्स पैदा होते हैं। मैंने लेक्चर की शुरुआत में बात करी regarding something called as Sargasso Sea. तो सारगोसा सी भी कुछ नहीं है, असल में एक छोटा सा जायर है जो कि नॉर्थ अटलांटिक ocean में बना हुआ है। और आप देख सकते हैं नॉर्दर्न अटलांटिक ocean में, क्योंकि ये नॉर्दर्न में है तो इसके जो घूमने की दिशा है वो क्लॉकवाइज है। ये भी कोरियोलिस फोर्स की वजह से ही यहाँ पर ऐसा देखने को मिलता है। सारगोसा सी के बारे में अलग से लेक्चर पेश करेंगे, समझाएंगे क्या-क्या उसकी विशेषताएं हैं, उसके बारे में चर्चा भी करी जाएगी। I think आपको समझ आया होगा कि ये दो चीजें, number one pressure gradient force जो कि वॉल्यूम के बेसिस पे डिटरमाइन करवाता है कि पानी कहां से कहां मूव करेगा, वो उसका ट्रिगर फोर्स है, और उसके बाद उसको डिफ्लेक्शन और डायरेक्शन देने वाला फोर्स वो आपका कोरियोलिस फोर्स है। ये आपके दो इंपॉर्टेंट फोर्सेस हैं जो कि डिटरमाइन करवाते हैं कि oceanic current का डायरेक्शन किधर को होने वाला है।
इसी बेसिस पर डायरेक्शन ऑफ सर्कुलेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि northern Pacific and northern Atlantic में आपको क्लॉकवाइज देखने को मिलता है, सदर्न पैसिफिक सदर्न अटलांटिक में आपको एंटी क्लॉकवाइज देखने को मिलता है। सदर्न इंडियन ocean में भी आपको एंटी क्लॉकवाइज देखने को ही मिलता है, लेकिन एक एक्सेप्शन आती है और वो एक्सेप्शन है नॉर्दर्न इंडियन ocean की। वहाँ पर नॉर्मली आपको क्लॉकवाइज देखने को मिलना चाहिए बिकॉज हर जगह नॉर्दर्न में क्लॉकवाइज मिल रहा है, ठीक है, और सदर्न में हर जगह एंटी क्लॉकवाइज मिल रहा है। लेकिन नॉर्दर्न इंडियन ocean में, उत्तरी हिंद महासागर में आपका जो डिफ्लेक्शन का डायरेक्शन है वो असल में अलग देखने को मिलता है, क्योंकि वहाँ पर जो मानसून विंड्स हैं वो भी एक काफी बड़ा रोल प्ले करती हैं। अभी केवल इसको एज अ फैक्ट जान लीजिए कि उसकी डायरेक्शन एक जनरल थंब रूल फॉलो नहीं करती, लेकिन हाँ उसकी डायरेक्शन जो है वो मानसून विंड्स को फॉलो करती है। क्यों ऐसा होता है इसको मैं एक्सप्लेन करूँगा जब मैं इंडियन ocean के टॉपिक को एक्सप्लेन करूँगा। फिलहाल आगे बढ़ जाते हैं। जो तीसरे नंबर का फैक्टर है that is the density difference. Now ये वाले जो फैक्टर्स हैं ये सेकेंडरी फैक्टर्स के अंदर आते हैं, यानी कि जो आपकी बड़े-बड़े रूप पे, बड़े-बड़े लेवल पे आपकी जो ocean currents की मूवमेंट हो रही है वहाँ पर डेंसिटी का इतना बड़ा रोल नहीं आता, लेकिन कहीं ना कहीं आपका डेंसिटी का रोल आता है, इसीलिए हम लोग इसकी चर्चा कर रहे हैं। अब देखिए आपके सामने मैं एक मैप शो करता हूं, इसको आप ध्यान से देखेंगे। ये आपके सामने है पूरा बड़ा हुआ इतना बड़ा सारा आपका नॉर्दर्न अटलांटिक ocean का एरिया है, करेक्ट है, can you see this, right. ये आपका पूरा का पूरा कौन सा एरिया है, नॉर्थ अटलांटिक ocean का एरिया है। ये वाला जो आपका एरिया है, इस एरिया को हम लोग क्या बोलते हैं, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको हम लोग बोलते हैं मेडिटरानियन सी, राइट। ये आपका एरिया है मेडिटरानियन सी का। ना एक बात आपको मालूम होनी चाहिए वो ये है कि ये दोनों एरियाज में जो डेंसिटी है वो किसकी ज्यादा है, वो असल में इसकी डेंसिटी बहुत ज्यादा है। क्यों? क्योंकि ये कम एरिया है, यहाँ पर आपको ज्यादा सॉल्ट्स देखने को मिलते हैं as compare to North Atlantic Ocean. यहाँ पर जो डेंसिटी है ये कम है। सो डेंसिटी किसकी ज्यादा है, मेडिटरानियन सी की, क्योंकि यहाँ पर आपको जो अनेकों तरह के सॉल्ट्स हैं बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं, एरिया कम है, यहाँ पे इवेपोरेशन बहुत होती है जिसकी वजह से सॉल्ट्स की जो मात्रा है वो काफी बढ़ जाती है, तो डेंसिटी काफी बढ़ जाती है, जितना सॉल्ट होगा उतना डेंसिटी होगा as compare to the North Atlantic Ocean जहाँ पे डेंसिटी कम है। नाउ इसमें क्या होता है, आपको यहाँ पे क्या समझना है कि आपका जो पानी है, जो सरफेस का पानी है, वो असल में मूव करना स्टार्ट करता है। देखिए, the current flowing from the Atlantic Ocean to the Mediterranean Sea is caused because of the density and the related salinity difference. Water पहले फ्लो करता है अटलांटिक से into the Mediterranean Sea. Low density से पानी जो है वो मूव करना शुरू करता है टुवर्ड्स दी मेडिटरानियन सी। तो नॉर्थ अटलांटिक ocean से पानी ने मूव करना स्टार्ट किया towards the Mediterranean Sea. Clear है ये बात? नाउ इसके चलते अब क्योंकि पानी यहां से उधर को गया है, अटलांटिक ocean से पानी मेड सी की तरफ गया है, तो इसको कंपनसेट भी तो करना पड़ेगा। तो यहां पर कुछ पानी मेड सी से अटलांटिक ocean की तरफ भी जाएगा, लेकिन वो सरफेस के नीचे से जाएगा। सरफेस का जो ऊपर का पानी है वो तो अटलांटिक ocean से चला गया मेड सी की तरफ, लेकिन सरफेस के नीचे का जो पानी है वो असल में मेड सी से अटलांटिक ocean की तरफ आएगा। इसको कहा जाता है दूसरी भाषा में deepwater current. Just last to last year 2020, जो 2020 का मेंस का पेपर हुआ था उसमें upsc के द्वारा ये वाला सवाल पूछा गया था कि deepwater currents क्या होते हैं, तो ये उसका उदाहरण है। इसको हम लोग सब सरफेस currents भी बोलते हैं, क्योंकि पानी एक जगह से दूसरी जगह को मूव करा है तो वो उसको कंपनसेट भी करेगा। Water flows above the Atlantic as surface current into the Mediterranean Sea. The sinking water in the Mediterranean Sea moves as sub surface current towards the Atlantic Ocean, right. तो यहां पर आपका पानी साथ साथ में मूव करता भी रहता है और इस, इस ये वाले भी आपको करंट देखने को मिलते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं, अगर मैं इस तरीके से बनाऊं, ये पानी की सतह है मान लीजिए, तो पानी की सतह के ऊपर जो आपका ऊपर वाले करंट है वो इस तरीके से इधर को मूव करा, वो अटलांटिक ocean से it moved into the Mediterranean Sea, लेकिन साथ ही में, बिल्कुल साथ ही में आपका जो deepwater current है वो असल में नीचे भी मूव कर रहा है। तो पानी, जब ये वाला पानी यहां से इधर को गया तो ये वाला पानी भी साथ में इधर को मूव कर रहा है। ये वाला आपका होता है डेंसिटी डिफरेंस की वजह से पानी का मूवमेंट। ये देखिए यहां पर आपको दिखाया भी गया है किस तरीके से ये वाला पानी पहले इधर को आया, उसके बाद ये फिर वापस इधर को जा रहा है। तो ये आपका सरफेस सर्कुलेशन ऊपर वाला है, ये आपका डीप सर्कुलेशन है, as you can clearly see over here, and that is why ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि oceanic currents को की मूवमेंट को डिटरमाइन करवाता है। As a rule water move करता है from the areas of lower density to the areas of higher density, लेकिन ये सरफेस की बात हो रही है। Density difference determines flow between the open sea and a partially enclosed sea across a strait. The partially enclosed sea has a denser water and open sea has relatively less denser water, जिसकी वजह से ये वाली मूवमेंट आपको देखने को मिलती है। ठीक है, इसको आप लोग पढ़ भी सकते हैं, लेकिन इसको आप लोग थोड़ा विजुअलाइज कीजिए कि ये जो स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर है, यहां से पानी ने अंदर को एंट्री ली और वापस जो पानी आपका इधर को आ रहा है वो कुछ इस तरीके से आ रहा है। क्लियर है बात? ये आप deepwater current वाली चीज को भी थोड़ा समझिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। ये कहीं ना कहीं पानी को कंपनसेट करने के लिए हो रहा है, so that deepwater current वहां पे मूव करने लग चुका है। इसके बाद एक और फैक्टर भी आता है। ये अब छोटे मोटे फैक्टर्स, बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं जो कि आपकी निर्धारित करवाते हैं कि आपका oceanic current का डायरेक्शन किस तरीके से होगा। नाउ इमेजिन कीजिए कि मान लीजिए ये आपका पानी का सतह है, ठीक है। अब यहां पर सामने कोई लैंडफॉर्म बना हुआ है, यहां पर कोई लैंडफॉर्म बना हुआ है, पानी यहां से मूव करता आ रहा था, सामने जब कोई बड़ा लैंडफॉर्म होगा, मान लीजिए पानी के किनारे पर कोई बड़ा लैंडफॉर्म होगा कोस्ट पर, तो पानी ऑब्वियसली डिफ्लेक्ट करेगा, इधर को कर सकता है डिफ्लेक्ट या इधर को डिफ्लेक्ट कर सकता है, करेक्ट है। So the disposition of the coastline perpendicular to the natural flow direction of oceanic current obstructs them with the result the ocean current starts flowing parallel to the coastline. तो जैसे ही आप इसका टॉप व्यू लेके देखिए, टॉप व्यू लेके देखिए, मान लीजिए इस तरीके से पानी फ्लो कर रहा है और सामने ये पहाड़ आ गया, तो पानी पहाड़ के साथ टकराएगा तो या तो इधर को जाएगा या इधर को जाएगा। कॉन्सिक्वेंटली क्या होगा, निष्कर्ष क्या निकलेगा कि अल्टीमेटली पानी इस पर्टिकुलर कोस्ट लाइन के पैरेलल फ्लो कर रहा है। और यही आप देख सकते हैं the equatorial current after being obstructed by the Brazilian coast, ये दो ब्रांचेस में टूट जाता है। सिमिलरली आपको इंडियन ocean में देखने को मिलता है। ये सारी की सारी चीजें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा अगले आने वाले लेक्चर में, जहां पर हम समझाएंगे आपको कि जी हाँ, आपका जो कोस्ट लाइन की तरफ जब ये टकराता है तो असल में उस दो में टूट रहा है। सिमिलरली कुछ रिलीफ फीचर्स होते हैं जो कि आपके ocean के सतह पे बने होते हैं। ये मान लीजिए पानी की सतह है और ये ocean बेड है, सी बेड है, तो यहां पर कोई मान लीजिए पहाड़ है जो कि पानी के बाहर निकल रहा है, तो ये वाला पहाड़ भी तो ocean वाटर करंट को डिफ्लेक्ट कर सकता है, करेक्ट है बात। सो ये सबमरीन रिजेस जो होती हैं ये भी आपके कोर्स ऑफ currents को डिफ्लेक्ट कर सकती हैं। These are very very minor factors जो कि ओवरऑल बड़े लेवल पर, बड़े पैमाने पर आपके oceanic currents के डायरेक्शंस को डिटरमाइन नहीं करते, लेकिन हाँ इस तरह के फीचर्स भी एक रोल प्ले करते हैं। हो सकता है कि यहां पर कोई आइसबर्ग हो जो कि अगेन आपकी डायरेक्शन को डिफ्लेक्ट करे, इट इज टोटली पॉसिबल। तो इस तरह की छोटी-छोटी चीजें भी होती हैं जो कि मैटर करती हैं, लेकिन जो बड़े लेवल पे डिटरमाइन करवाती हैं वो केवल दो ही चीजें हैं, रिपीट कर रहा हूं, प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स या फिर अगर आसान भाषा में कहें तो अमाउंट ऑफ इंसोलेशन, और नंबर दो पे आपका आता है कोरियोलिस फोर्स जो कि डिफ्लेक्शन और डायरेक्शन को डिटरमाइन करवाने में बड़ा रोल प्ले करते हैं। इन दो फैक्टर्स के अलावा बाकी सारे के सारे सेकेंडरी फैक्टर्स माने जाते हैं। क्लियर है? नाउ फाइनली अगर बात करें कि हम ocean currents के बारे में बातचीत क्यों कर रहे हैं, देखिए ocean currents के बारे में बातचीत इसलिए कर रहे हैं बिकॉज कहीं ना कहीं ये हमारे क्लाइमेट को काफी बड़े लेवल पे डिटरमाइन करते हैं। अगर आप देखेंगे oceanic currents help in maintaining the temperature balance of the oceanic water. आपने पढ़ा होगा क्लाइमेटोलॉजी में regarding something called as the heat balance of the earth. तो हीट बैलेंस में क्या होता था कि जो गर्म हवाएं थी वो ठंडे जोन्स की तरफ जाती थी सो दैट वहां पर जो टेम्परेचर थोड़ा मॉडरेट हो जाए। सिमिलरली जो ठंडी हवाएं हैं वो गर्म जोन की तरफ आती थी सो दैट वहां पे टेम्परेचर थोड़ा ठंडा हो जाए, ठीक है। इसी तरीके से जो आपका warm current है वो क्या करता है, वार्म वाटर को ट्रांसपोर्ट करता है from the tropical zones to the colder areas, और जो cold currents हैं वो कोल्ड वाटर को लेकर आता है from the high latitudes to the areas of low latitudes. इस तरीके से पूरा का पूरा साइकिल आपका चलता रहता है।
हेंस हम लोग कह सकते हैं कि the ocean currents help in bringing the homogeneity in the distribution of temperature of ocean water, और इसीलिए ये लोग धरती का जो हीट बैलेंस है इसको मेंटेन करने में एक बड़ी भूमिका निभाते हैं। Hence we can say that yes, the heat balance of the earth is to some extent contributed by the oceanic currents as well. इसके अलावा इसके और भी कुछ कुछ फीचर्स होते हैं। इनफैक्ट हम लोग यहाँ पर इसके बारे में बात नहीं कर रहे, लेकिन आगे आने वाले लेक्चर्स में आपको समझाऊंगा कि किस तरीके से जो डेजर्ट्स की फॉर्मेशन है वो भी oceanic currents के ऊपर निर्भर करती है। इतना ही नहीं, इनके कुछ नेगेटिव इफेक्ट्स भी होते हैं। कभी-कभार फॉग आपकी आ जाती है जब सडनली आपका जो वार्म oceanic current है वो कोल्ड oceanic current के एरिया में घुस जाता है। अब जब कोल्ड oceanic current के एरिया में वार्म oceanic current घुस जाएगा तो कोल्ड oceanic current नीचे रहेगा, वार्म oceanic current ऊपर रहेगा और आपके सामने सिचुएशन बन जाती है टेम्परेचर इन्वर्जन की, जिस केस में आपको नीचे देखने को मिलती है फॉग, और ये वाली जो फॉग है ये आपकी आगे जाके प्रॉब्लम करती है नेविगेशन को। तो ये भी आपका इंपैक्ट है कि हमारा जो कमर्शियल नेविगेशन है उसके ऊपर एक नेगेटिव इंपैक्ट आता है। सिमिलरली कुछ कुछ oceanic currents जो है ये प्लैंक्टन्स को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। एल नीनो जो है प्लैंक्टन्स को डिस्ट्रॉय करती है, जो कि आगे जाके मछलियों को मारती है, और मछलियों की मृत्यु होगी तो फिशरमैन यानी कि मछुआरों को नुकसान होगा। तो कई सारे आपके इंपैक्ट्स आपको oceanic currents के उस तरीके से भी देखने को मिल जाते हैं। इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में चर्चा करूंगा जब मैं बात करूंगा इंडियन, पैसिफिक और अटलांटिक ocean के currents के बारे में। हम ज़्यादा अच्छे तरीके से currents के नाम के साथ उनको समझ पाएंगे कि कौन सा करंट किस तरह का इंपैक्ट लेकर आ रहा है।
ऑल्सो शुरू करने के पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, pathfinder आपके लिए लाया है अग्निपथ बैच, जो कि इंडिया का सबसे अफोर्डेबल, सबसे कॉम्प्रिहेंसिव बैच है। केवल और केवल आठ हजार रुपए में आपकी प्रीलिम्स और मेंस दोनों की तैयारी करवाई जा रही है, जिसमें कि आपको नौ सौ से भी अधिक घंटे की लाइव क्लासेस अवेलेबल करवाई जा रही हैं। This also includes test series, आपको इसके लिए अलग से एनरोल नहीं करना है, इसी प्राइस में आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जा रही है। अगर आप लोग प्रीलिम्स क्लियर करते हैं, मेंस मेंटोरशिप आपको करवाई जाएगी ब्यूरोक्रेट्स के द्वारा। अगर आप लोग मेंस क्लियर करते हैं तो इंटरव्यू गाइडेंस देने का भी इसमें वादा हम लोग आपको कर रहे हैं, कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट वो आपको अवेलेबल करवाया जाएगा। और ये बैच हिंदी में भी अवेलेबल है। Pathfinder बोध हिंदी बैच लॉन्च कर दिया गया है मात्र आठ हजार रुपए में, जिसमें कि अगेन आपको सारी सिमिलर ऑफरिंग्स यहाँ पर भी दी जा रही हैं। अगर आप लोग केवल टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं मात्र तीन हजार रुपए में। इंडिविजुअल टेस्ट सीरीज आपको प्रीलिम्स की मिलती है और मात्र तीन हजार रुपए में ही आपको टेस्ट सीरीज यहाँ पर मेंस की मिल जाती है। इसमें दोस्तों आपको कोई भी हमारा प्रोडक्ट परचेज करना है तो जस्ट इंश्योर कि आप लोग अनी upsc कोड का इस्तेमाल कर रहे हैं और आपको ये वाले प्राइसेस अवेलेबल हो जाएंगे। तो चलिए अब लोग हम, अब हम लोग हमारी वीडियो को शुरू करते हैं।
नाउ ये वाला मैप आप यहाँ पे देख सकते हैं। नाउ ये वाला जो मैप है ये केवल आपको currents के नाम दिखा रहा है और उनकी लोकेशंस को दिखा रहा है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है, उसके बाद आगे जाकर के कुरोशियो करंट आता है, उसके बाद आगे जाकर के ओएशियो करंट आता है, उसके बाद आगे जाकर के आप यहाँ पे जाएंगे तो ये नॉर्थ पैसिफिक करंट आता है। Then here we have the Alaska current, यहाँ पर कैलिफोर्निया करंट है। नाउ ये तो केवल आपके लिए एक मैप पे बनी हुई फोटोज हैं, इनका आपको कोई मतलब नहीं है जब तक कि आप इनके साथ एसोसिएट ना कर पाए कि ये यहाँ पे क्यों फ्लो कर रहे हैं, कौन से यहाँ पे currents गर्म हैं, कौन से currents इनमें से ठंडे हैं, एंड ऑल्सो इनका क्या इंपैक्ट होता है वहाँ के, अ, कॉन्टिनेंट्स के ऊपर और पानी के ऊपर भी क्या-क्या इंपैक्ट होते हैं, उन सभी चीज़ों को यहाँ पे आपको समझाऊंगा। ऑल्सो ये वाला जो लेक्चर है ये काफ़ी रेलेवेंट इसलिए बन जाता है बिकॉज हम आने वाले लेक्चर में अटलांटिक ocean के और उसके बाद इंडियन ocean के currents को डिस्कस करेंगे। सो, कुछ मैं आपको थंब रूल्स यहाँ पे बताने वाला हूं कि, अ, टिपिकली अगर कोई यहाँ पे warm current फ्लो करता है, इस एरिया में फ्लो करता है तो उसकी वजह से क्या इंपैक्ट होता है। टिपिकली अगर दो वार्म या cold current आके मिलते हैं तो उससे क्या इंपैक्ट होता है। टिपिकली अगर कोई cold current फ्लो कर रहा है तो उससे क्या इंपैक्ट होता है। इन चीजों को मैं आपको इसी वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूं, सो दैट आगे जाकर के जब हम अटलांटिक ocean के currents को और इंडियन ocean के currents को समझेंगे, विचारेंगे, तो आपको वो वाली तकलीफें नहीं आएंगी। सो, यहां पर हम लोग दोनों ही, यानी कि नॉर्दर्न पैसिफिक ocean और सदर्न पैसिफिक ocean, इन दोनों के ही जो currents हैं, ईस्ट ऑस्ट्रेलिया करंट की बात करें, साउथ इक्वेटोरियल करंट की बात करें, पेरू करंट की बात करें, अटलांटिक सर्कमपोलर करंट की बात करें, इन सभी की चर्चा मैं आपके साथ इस पर्टिकुलर वीडियो में करने वाला हूं। लेकिन मेरी जो डिस्कशन होने वाली है तीनों के तीनों महासागरों को लेकर, प्रशांत महासागर हो, फिर भले वो हिंद महासागर हो, फिर भले वो आपका अटलांटिक ocean हो, हम किस तरीके से बात करने वाले हैं ये देखिए। सबसे पहले अगर हम लोग पैसिफिक ocean की बात करें तो दोस्तों मैं आपके साथ बात करूंगा इस तरीके से। पैसिफिक ocean में पहले हम लोग बात करेंगे नॉर्थ पैसिफिक ocean की, उसके बाद हम लोग बात करेंगे साउथ पैसिफिक ocean की। नॉर्थ पैसिफिक ocean में पहले मैं आपसे बात करूंगा warm currents की, फिर बात करूंगा cold currents की, and similarly South Pacific Ocean में warm currents की बात करूंगा, फिर बात करूंगा cold currents की। नाउ हमने ये वाला पैटर्न यहां फॉलो क्यों किया है, बड़ा सिंपल रीजन है उसके पीछे। अगर एक बार आप समझ जाएंगे कि warm currents किस तरीके से बनते हैं, उनके क्या-क्या इंपैक्ट होते हैं, एक बार आप समझ जाएंगे कि cold currents किस तरीके से बनते हैं, क्या-क्या इंपैक्ट होते हैं, तो आपको आगे जाकर के फिर भले साउथ पैसिफिक ocean हो, फिर भले नॉर्थ अटलांटिक ocean हो, फिर भले साउथ अटलांटिक ocean हो, फिर भले नॉर्थ इंडियन ocean हो, फिर भले साउथ इंडियन ocean हो, आपको सभी जगह जाकर के कोई भी तकलीफ नहीं आने वाली है। वंस यू अंडरस्टैंड ये वाले जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स यहां पर आपको समझाऊंगा, आपको आगे जाकर के तकलीफ नहीं होने वाली है। दैट इज वाई हमने ये वाला पैटर्न यहाँ पे फॉलो किया है। सो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम warm currents of the northern Pacific Ocean की बात करें तो कुल मिला के यहाँ पे तीन currents हैं। नाउ अगेन मैं आपको फिर से बता दूं, अगर आप लोग मैप को जाकर के देखेंगे, जैसे कि ये वाला मैप आपके सामने है, आपको कुछ भी यहां पर समझ नहीं आएगा। बहुत सारी कॉम्प्लेक्स चीजें दिखाई गई हैं। अगर ये वाला मैप नहीं देखना, इवन अगर आप ये वाला मैप देखेंगे जो कि आपको केवल नॉर्दर्न पैसिफिक ocean को दिखा रहा है, यहां पर भी बहुत सारे ऐसे currents हैं जो कि आपको समझ नहीं आएंगे। ये कई सारे छोटे मोटे currents का भी यहाँ पे नाम लिया गया है, लेकिन हम जो currents की बात कर रहे हैं ये वो वाले currents हैं जिनको आप यहाँ पर नहीं छोड़ सकते हैं। दीज आर द currents जो कि आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं। तो सबसे पहले नॉर्दर्न इक्वेटोरियल करंट की बात करूंगा, नंबर दो पे बात करूंगा कुरोशियो करंट की, नंबर तीन पे बात करूंगा नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट की। अब देखिए number one north equatorial current. ये जो आपका नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है, it originates from the western coast of Mexico and flows in westerly direction and reaches the Philippines coast. अब देखिए इसको मैप पे समझ लीजिए, ये रहा आपका north equatorial current. Can you see this north equatorial current? ये कहां से शुरू हुआ? ये शुरू हुआ इस एरिया से। ये वाला एरिया कौन सा है? ये दोस्तों आपका एरिया है मेक्सिको का। सो यहां से शुरू हुआ, इस तरीके से यहां तक आया, उसके बाद ये फ्लो करते करते कहां तक पहुंच जाता है? ये वाला एरिया जो कि आपका फिलीपींस का एरिया है, यानी कि फिलीपींस की जो कंट्री है ये वहां तक पहुंच जाता है। सो यहां से इसकी स्टार्टिंग हुई और यहां पर जाकर के ये खत्म होता है। ये आपका नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट का आपका लोकेशन है। अभी हमने केवल इसके लोकेशन को समझा है, अब समझेंगे कि असल में ये पैदा क्यों होता है। इसके पैदा होने के पीछे जो प्रमुख कारण है वो कुल मिला के दो कारण है। पहला कारण तो यहां पर आपको मालूम होगा कि बहुत सारी विंड्स चल रही होती हैं, आपने पढ़ा होगा प्लैनेटरी विंड्स के बारे में, हमने आपको पढ़ाया है। सो जो प्लैनेटरी विंड्स होती हैं दोस्तों, उसमें जो आपकी नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स हैं वो वाली विंड्स इन चीजों को पुश करती हैं और उसकी वजह से ही आपका ये वाला जो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है ये बनने में आता है। लेकिन एक चीज को और समझिए कि जो भी ocean के जो भी हिस्से में जो भी currents आपके चल रहे हैं वो कहीं ना कहीं एक साइकिल को फॉलो करते हैं। अब ये वाला करंट जब यहां पे आएगा तो ऑब्वियसली ये आगे भी जाएगा, तो आगे जाकर के ये किसी और करंट को जन्म देगा, फिर वो आगे जाकर किसी और करंट को जन्म देगा, फिर वो किसी और को देगा, और यहां पर है फाइनली जो करंट एक आपका फाइनल होगा वो वाला करंट इस करंट में आकर के मिल जाएगा। सो ये वाला जो पीछे से आ रहा करंट था ये भी इसको यहां पर पुश कर रहा है। और वही बात आपको यहां पे समझनी होगी, हर जगह ये वाला रूल, हर जगह ये वाला लॉ हर जगह एप्लीकेबल होगा कि करंट के पीछे एक और करंट आ रहा होता है जो कि उसको पुश कर रहा होता है। इस केस में the current is originated because of the Californian current. अब देखिए कैलिफोर्नियन करंट इधर से आ रहा था, ऊपर से नीचे आ रहा था और इस करंट ने इसको यहां पे पुश किया, जिसकी वजह से ये ईस्ट से वेस्ट की तरफ जा रहा था। इसीलिए इसको क्या कहा गया कि it is flowing in the westerly direction, क्योंकि ये वेस्ट की तरफ जा रहा था, दैट इज वाई ये वेस्टर्ली डायरेक्शन में आपका करंट जा रहा है। और क्योंकि ऊपर से इसको पुश करने वाला आपका कैलिफोर्नियन करंट था, इसीलिए इसका वो ओरिजिन में काफी हेल्प करता है। समझ गए बात? ये आपका नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है। इसमें आपको केवल इतनी ही जानकारी चाहिए थी, इसके बेसिस पे आपका एनईसी यहां पर खत्म हो जाता है। अगले करंट की बात करें जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट है, और यहां पर आपको मैं बताऊंगा कि ये वाले जो oceanic currents होते हैं किस तरीके से ये संबंध रखते हैं साइक्लोन्स के ओरिजिन से। अब देखिए अगला करंट जो आपका आता है वो आता है कुरोशियो करंट का।
The north equatorial current turns northward. मैंने कहा कि वो करंट जब जाएगा तो मरेगा तो नहीं, उसके बाद आगे जाके किसी और करंट को जन्म देगा। वो नॉर्थवर्ड टर्न कर जाता है due to the obstruction of Philippines and thus it gives birth to the Kuroshio current. तो वही वाली फोटो को आगे देखिए दोबारा से कि यहां पर, अब देखिए इसको पूरा हम मिटा देते हैं, ये आपका करंट आ रहा था नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट। ये करंट जब यहां पे इसके सामने कई सारे कॉन्टिनेंट्स आएंगे तो उसकी वजह से ये मूव करेगा, नॉर्थवर्ड मूव करना शुरू करता है और यहां पर लिखा हुआ है कुरोशियो करंट। और यही बात यहां पे लिखी हुई है कि north equatorial current turns northward due to the obstruction of Philippines and gives birth to the Kuroshio current. अब ये कौन सा करंट है? ये एक Warm Current है। हमने आपको पिछली वीडियो में समझाया था कि जो आपके currents लोअर latitudes में, जो आपके currents इक्वेटर के पास शुरू होते हैं वो हमेशा गर्म पानी होगा, बिकॉज वहां पर आपकी सोलर इंसोलेशन काफी ज्यादा होती है। सो ये आपका Warm Current है। अगर Warm Current है तो टेम्परेचर हाई करेगा। टेम्परेचर हाई कहां पे कर देगा? टेम्परेचर हाई कर देगा इस पूरे के पूरे एरिया में, ठीक है। ये वाला जो एरिया है ये किस कंट्री का एरिया है? चाइना का एरिया है। ये वाला एरिया जापान का एरिया है और ये चाइना और जापान के इलाकों में जो साइक्लोन्स को लेकर आता है, हमने आपको पढ़ाया था कि इस इलाकों में साइक्लोन्स को टाइफून्स कहा जाता है। जितना ज्यादा ये वाला करंट गर्म होगा उतनी ज्यादा प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है इन टाइफून्स के ओरिजिनेट करने की। और क्योंकि ये यहां पे साइक्लोन्स को लेकर आता है, क्योंकि ये यहां पर साइक्लोनिक रेनफॉल को करवाता है, इसीलिए rainfall is also extremely high on the east coast of Asia. So ये बात आपको आगे जाकर के एक थंब रूल की तरह याद करनी है कि अगर east coast of the continent पे ये वाला जो पूरा का पूरा एरिया है ये क्या है, अगर east coast of the continent ये क्या है, eastern coast of China Japan है, अगर east coast of the continent पे कोई Warm Current जा रहा है तो वो वहां पे साइक्लोन्स करवाएगा ही करवाएगा। ये एक थंब रूल है। आगे जाकर के जिस भी महासागर में हम लोग देखेंगे वहां वहां पर आपको ये चीज समझ आएगी कि Warm Current की वजह से वहां पे साइक्लोन्स आपके ओरिजिनेट होते ही होते हैं। ये पहला थंब रूल जो कि आपको याद करना होगा। अब इसके बाद तीसरा Warm Current जो कि हमें देखने को मिलता है, that is the North Pacific drift. ये वाला जो Warm Current है, अब कुरोशियो करंट ही आगे जाके बढ़ेगा, it is extended further eastward under the influence of the westerlies. अब जब आप ऊपर जाएंगे सो देखिए जैसे जैसे आप ऊपर जा रहे हैं आपका लैटिट्यूड बढ़ रहा है। यहां पर आपका लैटिट्यूड आप यहां तक पहुंच चुके हैं कुरोशियो करंट के माध्यम से। अब जब आप यहां तक पहुंच चुके हैं 30 डिग्रीज के आसपास, तो यहां पर कौन सी विंड्स ब्लो करती हैं? यहां पर विंड्स ब्लो करती हैं वेस्टर्ली विंड्स, और इन वेस्टर्ली विंड्स के इन्फ्लुएंस के अंदर ये वाला जो कुरोशियो करंट है ये पानी इधर जाना शुरू कर देगा, जो यहां पे लिखा हुआ है नॉर्थ पैसिफिक करंट, और इसी को हम लोग कह रहे हैं नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट। और ये वाला पानी बहते बहते कहां तक पहुंच जाएगा? ये वाला पानी बहते बहते नॉर्थ अमेरिका तक पहुंच जाएगा। It reaches the western coast of North America.
लेकिन ये वाला जो करंट है ये आगे जाके दो ब्रांचेस में, दो शाखाओं में बट जाता है। वो वाली दो ब्रांचेस कौन सी हैं? एक तो इसकी ब्रांच है एलूशियन करंट की, दूसरी इसकी ब्रांच है कैलिफोर्नियन करंट की। अब यहां से होती है कंफ्यूजन की शुरुआत। ये वाले मैप में आपको ज्यादा क्लैरिटी नहीं मिलेगी, बिकॉज यहां पे अगर आप ध्यान से देखेंगे सो ये नॉर्थ पैसिफिक करंट जो है यहां पे एलूशियन करंट मेंशन नहीं है, केवल आपका कैलिफोर्नियन करंट मेंशन है, राइट। अब इसके लिए ये वाले मैप को रेफर कीजिए। ये देखिए, ये वाला आपका करंट आ रहा था, शुरू से बताता हूं आपको, ये यहां से आपका पैसिफिक नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट आ रहा था। जब ये आता गया आता गया ऊपर गया, कुरोशियो करंट बन गया। कुरोशियो करंट जब ये ईस्टवर्ड जाना शुरू किया under the influence of westerlies, तो ये क्या बन गया, नॉर्थ पैसिफिक करंट बन गया। और जो भी यहां पे हम लोग ये वाला, ये वाला जो कलर है इसमें दिखाएगी, जो भी यहाँ पे currents हैं ये आपके warm currents हैं। जब ये यहां तक पहुंचा, इसके बाद दोस्तों ये वाला करंट टूटना शुरू हो जाता है, टूटना शुरू होता है। इसमें कई सारे छोटे-छोटे currents आपको देखने को मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका अलास्का करंट, फॉर एग्जाम्पल आपका एलूशियन करंट, फॉर एग्जाम्पल आपका सब आर्कटिक करंट, कई सारे छोटे-छोटे currents, यहां पर बेरिंग करंट, ये कई सारे अनादेर करंट, ये यहां पे देखिए आपका लीमैन करंट, कई सारे currents हैं। ये आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है, बस आपको आइडिया होना चाहिए कि जी हाँ इनकी लोकेशन कहां पर है। अगर आपसे ये मैं पूछूं कि एलूशियन करंट कहां देखने को मिलता है तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये उत्तरी प्रशांत महासागर में देखने को मिल जाता है। सिमिलरली अगर मैं आपसे पूछूं कि अलास्का करंट कहां देखने को मिलता है तो आपको बस इतना मालूम होना चाहिए कि ये उत्तरी प्रशांत महासागर में नॉर्थ अमेरिका के वेस्टर्न कोस्ट पे आपको देखने को मिल जाता है। इतनी जानकारी अगर आप दे देंगे एग्जामिनर आपसे संतुष्ट हो जाएगा। अब इसकी जो दूसरी शाखा है जो कि हमारे लिए बहुत रेलेवेंट है वो है कैलिफोर्निया करंट, लेकिन उसको हम लोग पढ़ेंगे cold currents की कैटेगरी के अंतर्गत। अब ये देखिए जो आपका, अ, नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट है इसकी दो ब्रांचेस बन गई, पहली ब्रांच बन गई एलूशियन करंट की, दूसरी ब्रांच बन गई कैलिफोर्नियन करंट की। अब ये नॉर्दर्न ब्रांच जो है ये आगे जाके एंटी क्लॉकवाइज भी फ्लो करती है। ना ये काफी ज्यादा मुश्किल है समझना कि ऐसा क्यों करती है, हमें उसमें दिमाग नहीं लगाना। अभी तक क्या हो रहा था, आपकी सारी चीजें क्लॉकवाइज चल रही थी, ये देखिए क्लॉकवाइज चल रही थी, राइट, ये क्लॉकवाइज है, लेकिन ये वाला जो करंट है ये यहां पे जाते जाते सडनली एंटी क्लॉकवाइज हो गया। हमें इसको नहीं समझना कि ये क्यों हो रहा है, हमें तो केवल ये देखना है कि जी हाँ इसी करंट की एक शाखा है जो कि अलास्का करंट को और जो एलूशियन करंट को यहाँ पे जन्म दे रही है, और साथ में हमें देखना है कि पैसिफिक करंट जो है इसकी एक शाखा नीचे को भी आ रही है। सो ये आपके तीन currents हैं, तीनों आपको समझ आने बहुत ही जरूरी हैं। इसके बाद हम लोग बात करते हैं उत्तरी प्रशांत महासागर के cold currents की, यानी कि शीत currents की, जिसमें कि आपका नंबर वन पे आएगा कौन सा, ओयोशियो करंट, और नंबर टू पे आपका आ जाएगा कैलिफोर्निया करंट। अगर हम लोग बात करते हैं ओयोशियो करंट की, पहले तो इसको यह समझ लो कि इसका दूसरा नाम भी है। The Oyashio cold current is also sometimes called as the Kurile cold current. तो इसको क्यूराइल cold current के नाम से भी जाना जाता है। और ये वाला cold current कहां फ्लो करता है, इसकी लोकेशन को सबसे पहले समझ लेते हैं, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे लिए समझनी। ये वाली आपकी जो करंट है ये देखिए यहां पर, इसी में आपको देख लेते हैं, ये रहा आपका ओयोशियो करंट।
अब मैंने क्या कहा कि ये ठंडा करंट है। जब मैं इतना बोल रहा हूं कि ये ठंडा करंट है, इसका मतलब इसका ओरिजिन कहां से होगा? इसका मतलब ये यहां कहीं से आएगा, ऊपर से, नीचे से तो नहीं आएगा, क्योंकि नीचे से जो भी करंट आता है वो गर्म करंट आता है, यानी कि ये ऊपर से नीचे आएगा। यहां से नहीं समझ आ रहा तो यहां पे आके देख लो, ये देखो, ये देखो आप क्यूराइल करंट देख पा रहे हो। तो क्यूराइल करंट दोस्तों ये रही आपकी एरो, तो ऊपर से नीचे आएगा बिकॉज ऊपर के इलाके ठंडे इलाके हैं, तो ऊपर से ही ठंडे पानी को नीचे लेकर आएगा। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है, ये आपका ओयोशियो करंट है, also called as the Kurile cold current. This cold current flows through the Bering Strait, आपने नाम सुना होगा बेरिंग स्ट्रेट का, and it flows in the southerly direction. Direction को समझो, सदरली किसको बोलते हैं, यानी कि ये साउथ की तरफ जा रहा है और नॉर्थ से आ रहा है, उत्तर से आ रहा है, दक्षिण की तरफ जा रहा है, इसीलिए सदरली डायरेक्शन बोल रहे हैं। और उत्तर से आएगा, ठंडे पानी को लेकर आएगा, it is transporting the cold water of the Arctic Sea into the Pacific Ocean. तो ऊपर यहां पर जो आपकी आर्कटिक सी का एरिया है, यहां पर जो आपकी आर्कटिक सी का एरिया है, इसको ये यहां से नीचे लाता है और अंदर जाकर के किसमें मिक्स करता है पानी को, पैसिफिक ocean के अंदर जाकर के उस पानी को मिक्स कर देता है। अब क्या हुआ, अब जब ये मिक्सिंग करेगा तो वहां पर इसको कोई गर्म करंट भी तो मिलेगा। अब ध्यान से सुनना मेरी बात को, दूसरा थंब रूल आपके सामने पेश करने वाला हूं। पहला हमने देखा था कि अगर warm currents होगा east coast of the continent पे साइक्लोन को लेकर आएगा। दोस्तों जब एक warm currents एक ठंडे करंट से मिलता है, ये देखिए ओयोशिया करंट एक cold current है, convergence of the cold current and the warm current causes dense fog which becomes the potential hazard for navigation. जब दो currents मिलेंगे, एक तरफ आपका warm currents मिलेगा, एक तरफ आपका cold current मिलेगा। जब ये दो currents मिलेंगे तो दोस्तों इसमें cold currents में ऑब्वियसली cold current हैवी होगा, warm current लाइट होगा। तो cold current जब हैवी होगा उसका पानी नीचे आ जाएगा, warm current जिसका पानी हल्का है वो ऊपर रह जाएगा। लेकिन इसमें क्या हुआ, टेम्परेचर इन्वर्जन हो गया, क्योंकि नीचे जो cold current है इसका टेम्परेचर क्या है, इसका टेम्परेचर है कम और ऊपर वाले का टेम्परेचर है ज्यादा, द टेम्परेचर इज मोर. सो जैसे जैसे आप ऊपर जा रहे हैं टेम्परेचर बढ़ रहा है, ये टेम्परेचर इन्वर्जन हुआ। और हमने आपको क्या बताया था, जब भी टेम्परेचर इन्वर्जन होगा तब क्या पैदा होगा, तब फॉग पैदा होगा। जैसे हमें एक महीना पहले उत्तरी भारत में दिल्ली में देखने को मिला, जब आपका टेम्परेचर जो है वो, अ, बहुत गिर जाता है तो आपको फॉग देखने को मिलती है। तो the convergence of the cold Oyashio current with the warm Kuroshio current causes dense fogs which become potential hazards for navigation. Obviously जब आपकी इतनी धुंध होगी तो वहां पे नेविगेट करना मुश्किल हो जाएगा। ये आपका थंब रूल नंबर टू है। इसी के साथ जुड़ा हुआ थंब रूल नंबर थ्री भी है, वो भी जान लीजिए। एक ठंडा करंट जो होता है वो हमेशा अपने साथ कुछ चीजों को और भी लेकर आता है। वो चीजें क्या होती हैं, that is called as phytoplanktons. ठंडा करंट हमेशा अपने साथ फाइटोप्लैंक्टन्स को लेकर आता है जो कि फिशेस के लिए न्यूट्रिएंट्स की तरह काम करते हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स बेसिकली इस तरह की चीजें होती हैं जिनको कि फिशेस खाती हैं। जितना ज्यादा मात्रा में वहां पे फाइटोप्लैंक्टन्स आएंगे उतनी ज्यादा मात्रा में वहां पर मछलियां आएंगी। जितनी ज्यादा मात्रा में मछलियां आएंगी उतनी ज्यादा मात्रा में मछुआरे आएंगे और ऐसे ही एक फिशिंग ग्राउंड का जन्म हो जाता है। सो यहां पर the zone of confluence of Oyashio and the Kuroshio on the east coast of Japan and China is very very well known for very high fish catch. It is also known as the north western Pacific fishing ground. And इसीलिए दोस्तों चाइना और जापान जो है ये दुनिया के काफी बड़े फिश मरून प्रोड्यूसर्स भी माने जाते हैं। अब देखिए इस मैप को दोबारा से देख लीजिए क्या हुआ। यहां पर आपका ऊपर से आया ओयोशियो करंट, यहां पर आपका नीचे से आ रहा था कुरोशियो करंट, ये दोनों मिले यहां पर, ये दोनों मिले यहां पर। ये कहां पर मिले आप as you can very very clearly see कि दोनों जब मिले, ये वाला आपका जापान का एरिया में मिले, ठीक है। तो भाई इस पर्टिकुलर एरिया को हमने क्या बोल दिया, इसको हमने बोल दिया फिशिंग ग्राउंड। लेकिन ये फिशिंग ग्राउंड पैसिफिक ocean में है तो हमने इसको बोल दिया पैसिफिक फिशिंग ग्राउंड। लेकिन ये फिशिंग ग्राउंड पैसिफिक ocean के नॉर्थ वेस्टर्न इलाके में है, नॉर्थ पैसिफिक में है और वेस्टर्न साइड पे है। सो हमने इसको क्या बोल दिया, north western Pacific fishing ground. ये आपका बन गया दो currents के मिलने की वजह से, ठंडा और गर्म करंट जब मिलते हैं तब जाकर के एक फिशिंग ग्राउंड को पैदा करवाती हैं। अब आप समझे रूल नंबर टू मैंने आपके सामने, मैं आपको एक बार फिर से याद करवा देता हूं, गलती नहीं करनी है। रूल नंबर वन भी याद कर लीजिए, साइक्लोन्स वाला रूल था वो रूल नंबर वन था। रूल नंबर टू आपका यह है कि जब भी कोई ठंडा करंट आएगा और वो एक Warm Current के साथ जाकर के मिलेगा तो पहले तो वो वहां पर फॉग करवाएगा, धुंध करवाएगा। और रूल नंबर थ्री, क्योंकि ठंडा करंट आ रहा है तो वो साथ में फाइटोप्लैंक्टन्स को लेकर आएगा और वो वहां पर जाकर के एक अच्छा फिशिंग ग्राउंड को क्रिएट कर देगा। अगर आपको ये तीन चीजें समझ आ गई, आपको बाकी की जो ओशंस के currents हैं उसमें केवल नाम याद करने हैं और कुछ भी आपको याद करने की आवश्यकता नहीं। ये तीन रूल्स हैं जो कि हम बार-बार अप्लाई करने वाले हैं। एक और रूल है जो कि बच जाता है, जिसकी चर्चा मैं फाइनली करने वाला हूं, और ये है कैलिफोर्निया करंट। अब हम बात कर रहे हैं कैलिफोर्निया करंट की, जो कि cold current है नॉर्दर्न पैसिफिक ocean का। ये देखिए आपके सामने कैलिफोर्निया करंट है। अब कैलिफोर्निया करंट में क्या हो रहा था दोस्तों, कैलिफोर्निया करंट में ये आपका ईस्टवर्ड एक्सटेंडेड पोर्शन है नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट का। याद कीजिए मैंने आपको बताया था कि जो गर्म करंट था नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट वो दो ब्रांचेस में टूट रहा था, अलास्का और कैलिफोर्निया करंट ऊपर जा रहा था, अलास्का करंट नीचे आ रहा था, कैलिफोर्निया करंट अलास्का एल्यूशन वगैरह वगैरह ऊपर जा रहे थे। अब ये वाला जो कोल्ड कैलिफोर्निया करंट है, it is generated because of the movement of oceanic water along the Californian coast from the north to south. और ये आगे जाकर के क्या करेगा, ये आगे जाकर के जब ये नॉर्थ अमेरिका के वेस्टर्न कोस्ट पे जाएगा तो ये वहां पर जाकर के जन्म देगा डेजर्ट्स को। क्यों? क्योंकि ये cold current है। Cold current में क्या दिक्कत होती है कि cold current अपने साथ ड्राइनेस लेकर आता है। आप खुद देखिए, जब आप ठंडे पानी में क्या दिक्कत होती है कि वो बहुत ज्यादा अपने साथ एरिडिटी और ड्राइनेस को लेकर आता है। जब ये अपने साथ ड्राइनेस को लेकर आएगा तो वहां पर जो डेजर्ट्स हैं उनकी फॉर्मेशन में और उनकी जो ड्राइनेस है उसको बढ़ाने में काफी बड़ा रोल प्ले करते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर जब ये cold current फ्लो करेगा, ये वाला आपका करंट है, इसी को हम लोग बोल रहे हैं द कैलिफोर्निया करंट। और ये वाला जो कैलिफोर्निया करंट है आगे जाकर के ये यहाँ पर दो हमें डेजर्ट्स देखने को मिलते हैं, एक का नाम है मोहावे, दूसरे का नाम है सोनोरन, और ये दोनों के दोनों डेजर्ट्स को फॉर्म करवाने में इसी कैलिफोर्निया करंट का एक बड़ी भूमिका बन जाती है। So you can clearly see this current after reaching the Mexican coast turns westwards and merges with the north equatorial current. तो वो तो आपका साइकिल पूरा हो गया, जैसे हमने आपको बताया कि पूरा का पूरा साइकिल पूरा करना है आपको, ठीक है। नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट के साथ जाके मर्ज करेगा, यहां पर आकर के मर्ज करेगा। This is also responsible for increasing dryness of the Mojave and the Sonoran deserts on the west coast of North America in the subtropical latitudes. Clear है दोस्तों ये बात? ये आपका क्या हुआ? ये आपका हो गया fourth and the final rule, that is rule number 4। और ये क्या है कि अगर कोई भी ठंडा current west coast of the continent पे आकर फ्लो करेगा तो वो वहां पर डेजर्ट्स को जन्म देगा ही देगा। ये वाला रूल भी हम कई बार यूज करने वाले हैं। तो चार रूल्स मैंने आपको बताए, इन चार रूल्स के बेसिस पे आपका पूरा का पूरा आगे जाकर के जितने भी करंट समझेंगे वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। अब देख लीजिए हमने क्या याद करने को बोला था। एक मैंने याद करने को बोला नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, दूसरा मैंने याद करने को बोला कुरोशियो करंट, तीसरा मैंने याद करने को बोला नॉर्थ पैसिफिक करंट। ये तीनों याद हो गए। चौथा मैंने याद करने को क्या बोला? चौथा मैंने याद करने को यहां पर बोला आपको कैलिफोर्निया करंट और ओयोशियो करंट, दो currents और याद करने को बोले। ओयोशियो का दूसरा नाम क्यूराइल है और पांचवा मैंने यह बोला आपको कैलिफोर्निया करंट। ये आपका साइकिल पूरा हो गया। ये देखिए आपके सामने आपका साइकिल पूरा करवा देते हैं। यहां से शुरू हुई थी कहानी, यहां से आगे बढ़ी कहानी, उसके बाद ऊपर गई, फिर इधर आई, उसके बाद ये नीचे आई और ये यहां से आई। बस एक ये करंट साइड से आ रहा है जो कि यहां पर आके मिल जा रहा है। और ये काफी रेलेवेंट क्यों है? क्योंकि ये दुनिया का सबसे बड़ा फिशिंग ग्राउंड बना हुआ है इसी करंट के आने की वजह से। इसके माध्यम से हमारा नॉर्थ पैसिफिक ओशन के जो वार्म और cold currents हैं वो खत्म हो जाते हैं। अब बहुत आसान है बात, इस मैप को भी देख लो अगर इसको देख के समझना चाहते हो। ये देखिए पैसिफिक नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, आगे बढ़ी कहानी, आगे बढ़ते बढ़ते चली गई कुरोशियो में, कुरोशियो से आगे बढ़ते बढ़ते चली गई नॉर्थ पैसिफिक करंट में, यहां से आगे बढ़ती हुई छोटी छोटी ब्रांचेस निकली जो कि हमारे लिए रेलेवेंट नहीं है। ये वाली ब्रांच हमारे लिए रेलेवेंट है, नीचे आई और ये कहानी यहां पर आके समाप्त हो गई। और ये ऊपर से आ रहा था आपका ओयोशिया करंट जो कि यहां पर आप लोग देख सकते हैं।
ठीक है, सो ये आपके पाँच currents मैंने आपको याद करने को बोले हैं। नेक्स्ट अगर हम बढ़ें सदर्न पैसिफिक ocean की तरफ, दैट इज दक्षिणी प्रशांत महासागर। चलिए सबसे पहला साउथ इक्वेटोरियल करंट की बात करेंगे। नंबर दो पे हम लोग बात करेंगे आपकी ईस्ट ऑस्ट्रेलिया करंट की। केवल दो ही currents आपको ध्यान रखने हैं। अब देखिए जैसे वहाँ पर नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट था उसको हम लोग क्या बोल रहे थे, एनईसी, ये वाला एनईसी है। सिमिलरली इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, एसईसी। इसमें क्या हुआ, इसमें कुछ भी नहीं हुआ। ये कहानी यहाँ से शुरू करेंगे, लेकिन शुरू करने से पहले पीछे से कुछ इसको पुश करेगा, तो ये वाला करंट इसको पीछे से यहाँ से पुश कर रहा था और ये वाला फिर यहाँ से फ्लो करना शुरू कर दिया। अब क्या लिखेंगे, The South Equatorial Current in the Pacific Ocean starts from the western coast of South America, ये आपका साउथ अमेरिका आ गया, and goes up till the eastern coast of Australia. लेकिन यहाँ पर क्या है कि ये वाली कंट्री आती है जिसका I am sure आपने नाम सुना होगा, पापुआ न्यू गिनी के नाम से। इन्होंने रिसेंटली अपनी एक छोटी सी क्रिकेट टीम भी बनाई थी। सो पापुआ न्यू गिनी की ये वाली आपकी जो कंट्री है यहाँ तक ये जाएगा, और यही बात यहाँ पे लिखी हुई है, the south equatorial current is originated due to the influence of south east trade winds. एक तो आपका ट्रेड विंड्स का इन्फ्लुएंस रहेगा जो एनईसी में रहा था वो यहाँ पर भी रहेगा, यहाँ से आपकी विंड्स आ रही हैं जो कि पानी को पुश करेंगी, और दूसरा आपका पेरू करंट भी आ रहा है। ठीक है, ये वाला जो करंट है it flows from east to west, तो ये भी वेस्टर्ली डायरेक्शन में ही जा रहा है। ये देखिए वेस्ट से शुरू हुआ, सॉरी ईस्ट से शुरू हुआ, वेस्ट तक जा रहा है, वेस्ट को जाने वाली चीज को वेस्टर्ली बोल दिया आपने। उसके बाद the current is bifurcated into northern and southern branches near New Guinea, तो ये पापुआ न्यू गिनी तक जाएगा, वहाँ पर जाकर के इसका विभाजन होगा, दो ब्रांचेस, दो शाखाएँ बनेंगी। नॉर्दर्न ब्रांच ऊपर चला जाता है, उसको भूल जाओ, सदर्न ब्रांच नीचे आता है and it moves towards the northern and the north eastern coast of Australia, और वो जो सदर्न ब्रांच आ रही नीचे वही वाला आपका बन जाता है ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट। बहुत ही सिंपल है। ये देखिए यहाँ तक आपकी कहानी आपको समझ आई कि भाई ये आपका साउथ इक्वेटोरियल करंट ऊपर यहाँ पे फ्लो कर रहा है और जब ये नीचे आ रहा है तो इस तरीके से ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट बनता आ रहा है। इसकी असल में एक शाखा ऊपर को जाती है जो कि काउंटर इक्वेटोरियल करंट के रूप में देखने को मिलती है, उसके बारे में चर्चा हम लोग बाद में करेंगे। अभी आप लोग एक बार जान लीजिए कि ये आपका दूसरा करंट जो कि आपको याद करना है ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट। अब आपको क्या लगाना है, रूल नंबर वन, कि ये जो करंट था ये warm currents था, इसी की शाखा आपको देखने को मिली ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट की, ये warm currents है। अगर कोई warm currents किसी कॉन्टिनेंट के ईस्ट कोस्ट पे जा रहा है, ये ईस्ट कोस्ट है, तो वहाँ पर क्या करवाएगा, वहाँ पर ये साइक्लोन्स को जन्म देगा। और वही चीज यहाँ पर हो रही है कि it is a source of tropical cyclones on the east coast of Australia which are known as willy willy. तो साइक्लोन्स को ऑस्ट्रेलिया में विली विली कहा जाता है। दोस्तों हमने हमारे रूल नंबर वन की मदद से
ये जान लिया कि जी हाँ, जो ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट है ये क्योंकि एक Warm Currents है, टेम्परेचर को बढ़ाएगा और इसीलिए यहाँ पर बारिश भी ज्यादा होगी और यहाँ पर विली विली currents भी देखने को मिलेंगे। दैट्स इट। अब आपने देखा कि पहले कितना समय लगा और अब कितनी आसानी से आपने उन चीजों को समझ लिया है। इसके बाद cold currents of the southern Pacific Ocean, इसमें दो currents आते हैं, एक आपका आता है पेरू करंट, दूसरा आपका आता है वेस्ट विंड ड्रिफ्ट। इसको भी समझ लीजिए, बहुत आसानी होगी जब हम लोग सदर्न अटलांटिक और सदर्न इंडियन ocean को समझेंगे। नंबर वन पेरू करंट, इसका दूसरा नाम भी आपको मालूम होना चाहिए, that is the Humboldt current. Very very important नाम, ठीक है। जब हम लोग बात करते हैं एल नीनो की तब इसके बारे में जानकारी आपको और दूंगा, इसको प्लीज याद कर लीजिए कि इसके दो आपको नाम ध्यान रखने बहुत ही जरूरी हैं। ये क्या है? ये एक Cold Current है, हमने बताया Cold Current है, कहां से फ्लो कर रहा है, ये देखिए आपके सामने वही वाली फोटो फिर से दिखा रहे हैं। तो ये Cold Current है क्योंकि ये यहां से आता है, यहां से शुरू होता है। अब ये क्या था, साउथ से नॉर्थ की तरफ जा रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, ये एक नॉर्दर्ली करंट है जो कि साउथ अमेरिका के वेस्टर्न कोस्ट पे फ्लो करता है। और वही बात यहां पे लिखी हुई है कि it is a northerly current. अब क्या था, रूल नंबर आपको लगाना है टू, सॉरी रूल नंबर आपको लगाना है फोर। हमने रूल नंबर फोर की जो बात करी थी दैट वाज कि अगर कोई ऐसा ठंडा करंट है जो कि किसी कॉन्टिनेंट के वेस्ट कोस्ट पे जा रहा है तो वहां पे क्या फॉर्म करवाएगा, वहां पे डेजर्ट फॉर्म करवाएगा। तो जी हां, Peru current is responsible for increasing the dryness of the Atacama desert. और ये रहा आपका एटाकामा डेजर्ट। यहां पर देखिए पेरू करंट ऊपर जाता रहा और यहां पर इतना बड़ा डेजर्ट जो है ये फॉर्म हो गया। एटाकामा डेजर्ट दुनिया का सबसे ज्यादा गर्म इलाका माना जाता है, ठीक है। यहां पर लोग रहते हैं लेकिन फिर भी ये दुनिया का बहुत बड़ा गर्म इलाका माना जाता है। लेकिन Warm Currents के साथ, Cold Currents के साथ हमारा एक और रूल था, वो क्या था कि Cold Current अगर साथ में लाता है तो क्या लेकर आता है, Cold Current हमेशा अपने साथ में फाइटोप्लैंक्टन्स को भी लेकर आता है। रूल नंबर थ्री था जिसकी वजह से यहां पर क्या पैदा होगा, एक फिशिंग ग्राउंड पैदा होगा। सो ये फाइटोप्लैंक्टन्स लेकर आएगा तो मछलियों की संख्या बढ़ेगी, मछलियों की संख्या बढ़ेगी, मछुआरों की संख्या बढ़ेगी, जिसकी वजह से आपके यहां पर एक फिशिंग ग्राउंड पैदा हो जाएगा। और ये वाला जो फिशिंग ग्राउंड है इसकी लोकेशन समझ लीजिए, ये देखिए यहां पर ये वाला बन गया आपका फिशिंग ग्राउंड। कहां पर है, साउथ पैसिफिक में है, तो साउथ पैसिफिक फिशिंग ग्राउंड बन गया, लेकिन साउथ पैसिफिक के ईस्टर्न साइड पे है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं south east Pacific fishing ground. तो ये आपके दुनिया में गिने चुने ही फिशिंग ग्राउंड्स हैं, चार पांच से ज्यादा फिशिंग ग्राउंड्स नहीं हैं। सो इसीलिए याद करने काफी रेलेवेंट हो जाते हैं कि ये आपका दुनिया का दूसरा south east Pacific fishing ground बनता है। प्रशांत महासागर में कुल मिला के दो फिशिंग ग्राउंड्स आपके बन गए जो कि आपको यहां पर ध्यान रखने होंगे।
दैट्स इट, ये आपका पेरू करंट है। और इसके बाद जो एक बच जाता है, हालांकि वैसे कुछ बच्चे मुझसे बोल सकते हैं कि सर पैटागोनिया डेजर्ट भी है, तो पैटागोनिया डेजर्ट यहाँ पे फॉर्म होता है दोस्तों, बताना चाहूंगा आपको, ठीक है, उसका नाम है पैटागोनिया डेजर्ट, वो भी काफी गर्म इलाका माना जाता है। लेकिन ये वाला जो पैटागोनिया डेजर्ट है असल में इसकी फॉर्मेशन cold current की वजह से नहीं हुई। तो डेजर्ट्स कई तरीकों से फॉर्म होते हैं, एक तरीका cold currents है, दूसरा तरीका एक और होता है, और उस तरीके से ये वाला पैटागोनिया डेजर्ट यहाँ पे फॉर्म हुआ है, but it is not because of the Peru current. Please keep this thing in mind. And next and last अगर हम लोग करंट की बात करें तो वो है आपका वेस्ट विंड ड्रिफ्ट। ये वाली जो वेस्ट विंड ड्रिफ्ट है ये कहां पे फ्लो कर रही होती है, ये देखिए इसी मैप में दोबारा दिखाता हूं आपको, ठीक है, चिंता मत करो, आपको पूरा रिवाइज करवाऊंगा, लास्ट में सारे के सारे आपको याद हो जाएंगे। ये आपको जो इसमें लिखा हुआ है अंटार्कटिक सर्कमपोलर करंट, ठीक है, अंटार्कटिक सर्कमपोलर करंट, ये आपका वेस्ट विंड ड्रिफ्ट है। अब आप पूछेंगे सर इसको सर्कमपोलर क्यों कहा गया है, इसकी इंटरेस्टिंग कहानी है। ये देखिए धरती गोल होती है, धरती गोल होती है तो इस तरीके से यहां पर ना ये इस तरीके से फ्लो करता है ऊपर सर्कमपोलर, तो पूरे पोल्स के अराउंड एक सरकमफ्रेंस के थ्रू ये कवर करता है, इसीलिए इसको सर्कमपोलर करंट कहा जाता है। ये तो हमने आपके सामने इसको खोल दिया, ओपन कर दिया, इसलिए आपको लग रहा है कि ये एक करंट इस तरीके से है, लेकिन ये पूरा का पूरा जो करंट है ये असल में हमारे पूरे मैप में फ्लो करता है। अगर आप इस पर्टिकुलर, अ, यहां पर वो वाली इमेज नहीं दिखाई हुई है, पूरा अगर आप मैप ड्रॉ करेंगे तो उसमें पूरा का पूरा जो अंटार्कटिका है उसके ऊपर ये फ्लो करता है अंटार्कटिक सर्कमपोलर करंट। ये वाला जो सर्कमपोलर करंट जिसको कि हम लोग वेस्ट विंड ड्रिफ्ट बोलते हैं, दोस्तों हम कहां पे आ पहुंचे हैं, हम लोग आ पहुंचे हैं 30 डिग्री, 40 डिग्री, 50 डिग्री के सदर्न लैटिट्यूड पे। इस लैटिट्यूड में क्या फ्लो करता था याद कीजिए, कौन सी परमानेंट विंड्स फ्लो करती थी, वेस्टर्लीज की परमानेंट विंड्स फ्लो करती थी। और ये वाला जो वेस्ट विंड ड्रिफ्ट है ना, ये उन्हीं वेस्टर्लीज की परमानेंट विंड्स के तहत यहां पर आपको देखने को मिल जाता है। ये देखिए वेस्ट विंड ड्रिफ्ट की बात करें, so a strong ocean current, in fact मैं यहां पे ऐड करना चाहूंगा a very strong ocean current known as the west wind drift flows from west to east under the influence of the westerlies between Tasmania and southern American coast in the zone of 40 to 50 degree south latitudes. यहां पर जो वेस्टर्लीज फ्लो करती थी उनको नाम दिया था, आपको याद होना चाहिए, रोरिंग फोर्टीज, फ्यूरियस फिफ्टीज, श्रीकिंग सिक्सटीज। और जब ये सारी की सारी चीजें यहां पर फ्लो करती हैं तब इतना स्ट्रांग हमें oceanic current देखने को मिल जाता है। इस करंट की भी आगे जाकर के दो शाखाएं बनती हैं, ये देखिए, और ये हमारी अगली क्लास के आगाज के पहले का जो आप मान सकते हैं कि एक प्री कंक्लूजन है कि भाई यहां पर दो शाखाएं बनी, एक ब्रांच तो आपकी चली गई पेरू करंट में जाकर मिलेगी, ठीक है, ये देखिए ये वाला आपका करंट यहां से आ रहा था, तो ये एक ब्रांच तो चली गई जो कि पेरू करंट के अंदर जाके मीट कर गई, ये आपका पेरू करंट है, एक ब्रांच यहां चली गई और दूसरी ब्रांच
इसके नीचे चली गई। किसके नीचे? ये वाला जो आपका साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है, इसको केप हॉर्न कहा जाता है। तो केप हॉर्न को क्रॉस कर कर ये एंटर कर गई किसमें? यहां पर क्या है? यहां पर है अटलांटिक महासागर। तो ये अटलांटिक महासागर में चलेगी और वहां पर भी इसी तरीके से फ्लो करेगी, वेस्ट विंड ड्रिफ्ट के नाम से ही फ्लो करेगी। ये आप देख सकते हैं कि एक branch enters the Atlantic Ocean through the Cape Horn while the second branch turns northward and joins the Peru current. So इस तरीके से आपके सारे के सारे currents यहां पर पैदा हो जाते हैं। समझ आ गया? मैंने आपको केवल और केवल चार currents याद करने को कहा है सदर्न पैसिफिक ocean के अंदर। कुल मिला के हमने इस वीडियो में नाइन currents को याद करा, उनको हम रिवाइज कर लेते हैं। पहले सदर्न पैसिफिक ocean की कहानी समझ लीजिए। यहां से कहानी की शुरुआत हुई थी, साउथ इक्वेटोरियल करंट, ठीक है, ईस्ट से वेस्ट गया, उसके बाद ऊपर से नीचे आया ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट, ठीक है, नॉर्थ से साउथ आया। उसके बाद ठंडे करंट की बात करेंगे ब्लू कलर में, तो ये आपका वेस्ट विंड ड्रिफ्ट जा रहा था, वेस्ट से ईस्ट गया under the influence of westerlies, ठीक है, roaring forties, furious fifties, shrieking sixties, और उसके बाद साउथ से नॉर्थ आया पेरू करंट या फिर हम्बोल्ट करंट भी कहा जाता है। कहानी खत्म हो गई, सर्कल क्लोज हो गया। बस ये वाले चार करंट साउथ में और ऊपर में पांच currents आपको ध्यान रखने हैं। इसी मैप में वो सारे के सारे currents दिखाए गए हैं, that is why we chose to keep this map. Number one आपका नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, नंबर टू आपका कुरोशियो करंट, नंबर थ्री आपका नॉर्थ पैसिफिक करंट, नंबर फोर आपका क्यूराइल करंट, नंबर फाइव आपका कैलिफोर्निया करंट, नंबर सिक्स आपका south equatorial current, number seven आपका east Australian current, number seven eight पे आपका वेस्ट विंड ड्रिफ्ट और नंबर नाइन पे दोस्तों पेरू करंट बन जाता है। अब याद क्या करना है? चार रूल्स याद करने हैं। पहला रूल, अगर कोई Warm Current होगा ईस्ट कोस्ट पे फ्लो करेगा, क्या लेकर आएगा दोस्तों? वो लेकर आएगा आपके साइक्लोन्स को। रूल्स भी आपको याद करवा रहा हूं, करवा रहा हूं। नंबर दो रूल क्या है कि अगर कोई ठंडा करंट होगा, अगर कोई ठंडा करंट होगा जो कि किसी Warm Current के साथ जाकर के मिलेगा, वो क्या करेगा? वो यहां पर लेकर आएगा फॉग। और नंबर थ्री, ठंडा करंट जब साथ में लेकर आता है तो क्या लेकर आता है? फाइटोप्लैंक्टन्स को लेकर आता है, जो कि मछलियों को बढ़ाता है, जो कि फिशिंग ग्राउंड्स बन जाते हैं। दो फिशिंग ग्राउंड्स हैं, एक आपका ये वाला फिशिंग ग्राउंड है और एक आपका ये वाला फिशिंग ग्राउंड यहां पर बन जाता है। Number four and the final rule, अगर कोई cold current है जो कि वेस्ट कोस्ट ऑफ कॉन्टिनेंट पे जा रहा है तो वो दोस्तों यहां पे डेजर्ट बनाएगा। यहां पर आपके बन गए deserts, Mojave and Sonoran desert, और यहां पर आपका बन गया दुनिया का सबसे गर्म desert, that is the Atacama desert. ठीक है, तो ये हालांकि सबसे गर्म डेजर्ट सहारा डेजर्ट है, लेकिन दिस इज दैट पार्ट, ये इसको इसलिए सबसे गर्म कहा जाता है बिकॉज यहां पर बहुत ज्यादा आपको लोग देखने को मिलते हैं। It is the most warm, most hot inhabited part of the world. So that is why ये भी काफी इंटरेस्टिंग डेजर्ट यहाँ पे बन जाता है। अगर आपने चीजों को समझ लिया, मुझे नहीं लगता कि आपको कुछ भी और यहाँ पे फोकस करने की आवश्यकता है। ये था आपके पैसिफिक ओशन के इंपॉर्टेंट currents.
ऑल्सो शुरू करने के पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, pathfinder आपके लिए लाया है अग्निपथ बैच, जो कि इंडिया का सबसे अफोर्डेबल, सबसे कॉम्प्रिहेंसिव बैच है। केवल और केवल आठ हजार रुपए में आपकी प्रीलिम्स और मेंस दोनों की तैयारी करवाई जा रही है, जिसमें कि आपको नौ सौ से भी अधिक घंटे की लाइव क्लासेस अवेलेबल करवाई जा रही हैं। This also includes test series, आपको इसके लिए अलग से एनरोल नहीं करना है, इसी प्राइस में आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जा रही है। अगर आप लोग प्रीलिम्स क्लियर करते हैं, मेंस मेंटोरशिप आपको करवाई जाएगी ब्यूरोक्रेट्स के द्वारा। अगर आप लोग मेंस क्लियर करते हैं तो इंटरव्यू गाइडेंस देने का भी इसमें वादा हम लोग आपको कर रहे हैं, कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट वो आपको अवेलेबल करवाया जाएगा। और ये बैच हिंदी में भी अवेलेबल है। Pathfinder बोध हिंदी बैच लॉन्च कर दिया गया है मात्र आठ हजार रुपए में, जिसमें कि अगेन आपको सारी सिमिलर ऑफरिंग्स यहाँ पर भी दी जा रही हैं। अगर आप लोग केवल टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं मात्र तीन हजार रुपए में। इंडिविजुअल टेस्ट सीरीज आपको प्रीलिम्स की मिलती है और मात्र तीन हजार रुपए में ही आपको टेस्ट सीरीज यहाँ पर मेंस की मिल जाती है। इसमें दोस्तों आपको कोई भी हमारा प्रोडक्ट परचेज करना है तो जस्ट इंश्योर कि आप लोग अनी upsc कोड का इस्तेमाल कर रहे हैं और आपको ये वाले प्राइसेस अवेलेबल हो जाएँगे। तो चलिए अब लोग हम, अब हम लोग हमारी वीडियो को शुरू करते हैं।
नाउ आपके सामने ये वाला मैप मैं शो कर रहा हूं, यहाँ पर ऑब्वियसली आपको आई एम श्योर कुछ भी समझ नहीं आ रहा होगा बिकॉज ये काफी सारे यहाँ पे currents दिखाए गए हैं। अगर आप इसको थोड़ा जूम इन करके भी देखेंगे सो आई एम श्योर यहाँ पर आपको फिर भी समझ नहीं आएगी क्लैरिटी कि ये देखिए ये कैनरी करंट है, then we have the Atlantic North Equatorial current, ये फ्लोरिडा करंट, गल्फ स्ट्रीम वगैरह वगैरह। कौन सा करंट, लोकेशन दिख रही है, दैट्स इट, लेकिन कैसे फ्लो करता है, क्यों फ्लो करता है, क्या उसके इंपैक्ट्स होते हैं, वो चीजें आपको यहां पर समझ नहीं आ रही होंगी। और इस वीडियो में इसी पर्टिकुलर चीजों की क्लैरिटी मैं आपको देने वाला हूं, not just for the northern Atlantic Ocean बल्कि इवन जो सदर्न अटलांटिक ocean है उसको भी कवर करेंगे। ब्राजील करंट क्या है, फॉकलैंड करंट क्या है, साउथ अटलांटिक करंट क्या है, बेंगुएला करंट क्या है, वगैरह वगैरह, इन सभी चीजों को यहां पर आपको समझाया जाएगा। शुरू कर देते हैं। सेम जो हम ट्रेडिशन फॉलो कर रहे थे पिछले, हमने जब पैसिफिक ocean यानी कि प्रशांत महासागर की बात करी थी, हम सिमिलर तरीके से अटलांटिक ocean के केस में भी बात करने वाले हैं। तो जब हम लोग अटलांटिक ocean की बात करते हैं, नंबर वन हम लोग बात करेंगे नॉर्थ अटलांटिक ocean की, नंबर टू हम लोग बात करेंगे साउथ अटलांटिक ocean की। साउथ नॉर्थ अटलांटिक ocean में नंबर वन हम लोग बात करेंगे warm currents का, नंबर टू हम लोग बात करेंगे cold currents की, और साउथ अटलांटिक ocean में भी नंबर वन हम लोग बात करेंगे warm currents की, नंबर टू हम लोग बात करेंगे cold currents की। यही अगर हम लोग पैटर्न फॉलो करेंगे तो हमारा काम काफी आसान हो जाता है, ठीक है। और वो वाले जो चार रूल्स मैंने आपको बताए हैं, अगर आप उनको ध्यान रखेंगे तो आपको काफी आसानी यहाँ पर होने वाली है। खैर शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके जो चार currents जो कि आपको ध्यान रखने हैं, एनईसी जिसको हम लोग नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट बोलते हैं, then we have the Florida current, then we have the Gulf Stream, then we have the North Atlantic drift. ये देखिए
अब जो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है, it is formed between the equator and the 10 degree north latitude. और ये क्यों फ्लो करता है? जो आपका रीजन बेसिकली पैसिफिक ocean में था वही रीजन यहां पर आता है कि क्यों यहां पे फ्लो करता है। ये देखिए यहां पर आपका इस एरिया में क्या होता है, इस एरिया में दोस्तों होती हैं ट्रेड विंड्स जो कि परमानेंट होती हैं, north east trade winds permanent होती हैं। तो एक तो आपका ये रीजन है जिसकी वजह से ये अटलांटिक नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट हमें देखने को मिलता है। दूसरी मैंने आपको कहानी बताई थी कि हमेशा किसी भी ocean में आपकी पूरी की पूरी साइकिल पूरा करना होता है और ये साइकिल पूरा करेगा तो पीछे से करंट आके पुश करेगा, तो कैनरी करंट भी इसको यहां पर पुश कर रहा होता है। सो ये आपका factor number one, under the influence of the prevailing trade winds यानी कि ईस्टर्ली विंड्स आपका एनईसी फ्लो करता है। कहां से फ्लो करता है? ये स्टार्ट होता है ईस्ट से और जाता है वेस्ट तक, बिल्कुल सही बात है, स्टार्ट होता है ईस्ट से जाता है वेस्ट तक। और दूसरा करंट यहाँ पे, दूसरा कारण यहाँ पे क्या है, this warm current is also pushed westward by the cold Canary current. So ये वाला भी आपका ऑप्शन बिल्कुल सही है कि वन और टू, इन दो कारणों की वजह से आपका एनईसी यहां पर फॉर्म हो रहा है। ये एक बेसिक करंट है। जब हम लोग दक्षिण अटलांटिक ocean यानी कि सदर्न अटलांटिक ocean की बात करेंगे, वहां पर हम लोग एसईसी की बात करेंगे। ये तो बिल्कुल बट ऑब्वियस आपके currents होते हैं जो कि आपको याद भी करने की आवश्यकता नहीं, ये तो आपको ऑटोमेटिकली मार्क करने ही करने हैं। अब हम लोग मूव करते हैं the second important and one of the most important currents की, और यहां पर हम लोग हमारा रूल नंबर वन भी लगाने वाले हैं। जो बच्चे कंफ्यूज हैं कि मैं कौन से रूल्स की बात कर रहा हूं, तो दोस्तों जो रूल नंबर वन है सुन लीजिए ध्यान से। रूल नंबर वन डील करता है साइक्लोन्स के साथ, ठीक है। जहां पर भी कोई warm currents होगा जो कि किसी कॉन्टिनेंट के ईस्टर्न कोस्ट पे जा रहा है तो वो वहां पर साइक्लोन्स को लेकर आएगा। अब देखिए फ्लोरिडा करंट जो है ये साइक्लोन्स को किस तरीके से लेकर आएगा। फ्लोरिडा करंट, वही कहानी को आगे बढ़ाते हैं। ये वाला आपका करंट यहां तक आ रहा था, ये वाली कहानी यहां तक समझ आ चुकी थी कि भाई ये करंट यहां तक आ रहा था। अब ये करंट ऊपर जाएगा फ्लोरिडा करंट के रूप में, बिल्कुल ऊपर जाएगा। ये साउथ से नॉर्थ की तरफ जा रहा है तो ये एक नॉर्दर्ली करंट हुआ। It is the northward extension of the NEC. ये वाला जो करंट है ये फ्लो करता है थ्रू दी युकाटान चैनल। ये जो युकाटान चैनल है आपको मालूम होना चाहिए कहां पर है दोस्तों। यहां पर एक छोटी सी कंट्री है क्यूबा के नाम से, अगर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे ये आप देख पा रहे हैं। सो यहां पर ये वाला जो एरिया है ना, ये असल में युकाटान का चैनल माना जाता है और ये आपका जो करंट है युकाटान चैनल से होते हुए आगे बढ़ते हुए ये आगे ऊपर नॉर्थवर्ड जाता है और फिर ये तीसरा करंट बन जाता है जिसकी मैं चर्चा करूंगा गल्फ स्ट्रीम की, that is this particular current over here. ठीक है, अब देखिए The current flows through the Yucatan channel into the Gulf of Mexico. ये देखिए, ये वाला जो आपका गल्फ है ना, जो आप ये देख पा रहे हैं, इसको हम लोग गल्फ ऑफ मेक्सिको बोलते हैं। आपको मालूम होगा ये वाला जो पूरा का पूरा एरिया है इसको गल्फ ऑफ मेक्सिको बोलते हैं। तो यही वाला करंट आपके युकाटान चैनल से फ्लो करते हुए असल में गल्फ ऑफ मेक्सिको के अंदर भी घूमता रहता है और उसके बाद ऑब्वियसली ये नॉर्थवर्ड जाना शुरू कर देगा। So this over here is the Florida current. Thereafter the current moves forward through Florida Strait and reaches 30 degree north latitude. तो ये ऊपर जाएगा, 30 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड तक जाएगा। हमने इसकी लोकेशन को समझ लिया, इसके फ्लो को समझ लिया। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट यानी कि रूल नंबर 1, भाई ये एक गर्म करंट है। गर्म क्यों है? क्योंकि ये आपके लोअर लैटिट्यूड से निकल रहा था, तो गर्म करंट है, तो ये नॉर्थ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट पे क्या लेकर आता है? हरिकेन्स लेकर आता है, जो कि यहाँ पे नाम है साइक्लोन्स का। तो नॉर्थ अमेरिका में साइक्लोन्स को हरिकेन्स कहा जाता है, तो जी हाँ, ये वहाँ पर हरिकेन्स लाने के लिए रिस्पॉन्सिबल माना जाता है। तो हमारा रूल नंबर 1 यहाँ पर भी एप्लीकेबल हुआ। जिस तरीके से पैसिफिक में हमने इस रूल को अप्लाई किया था, उसी तरीके से इस रूल को हमने यहाँ पर भी अप्लाई करवा दिया है। दो करंट समझ आ गए, चलो ठीक है। नंबर 1 करंट समझ आ गया सर हमें, नंबर 2 करंट भी हमें समझ आ गया। अब हम आगे बढ़ेंगे, गल्फ स्ट्रीम की तरफ जाएँगे तो नंबर 3 करंट की बात करेंगे। The Florida current after having the water of the Antilles current. अब देखिए यहाँ पे कई सारे ना छोटे मोटे करंट हैं जो कि हमारे लिए रेलिवेंट नहीं है। ये यहाँ पे लिखा हुआ है कैरेबियन करंट, यहाँ पे लिखा हुआ है एंटिलेस करंट। यहाँ पर आपको याद क्या करना है, बस इतना याद करना है कि ये वाले currents कौन से महासागर के हैं और कहाँ देखने को मिलते हैं। आपको इतना मालूम होना चाहिए कि Caribbean current is somewhere near the Caribbean obviously, और ये नॉर्दर्न अटलांटिक ocean का एक करंट है, और जो एंटिलेस करंट है ये भी आपका नॉर्दर्न अटलांटिक ocean का ही एक करंट है। इतनी बात भी अगर आपको मालूम है, दैट्स इट। और ये वाला जो फ्लोरिडा करंट है इसमें एंटिलेस करंट का पानी मिल जाता है और ये आगे जाकर के बनाता है one of the most strong current, जिसको कि हम लोग गल्फ स्ट्रीम बोलते हैं। ये आप देख सकते हैं, it is known as the Gulf Stream beyond the Cape Hatteras. इसको आपको याद करने की आवश्यकता नहीं, लेकिन गल्फ स्ट्रीम के साथ जुड़ी हुई एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, इसको लेकर वैसे मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊँगा। गल्फ स्ट्रीम के साथ जुड़ी हुई एक इंपॉर्टेंट चीज है, यहां पर आप देख पा रहे होंगे, इसको दोस्तों कहा जाता है सारगोसा की सी। ये क्या है, क्यों बनती है, क्या इसके मायने हैं, क्या इसका एक विशेषताएँ हैं, उनके बारे में हम लोग बात करेंगे इन सेपरेट वीडियो। और वो चीज यहाँ मेंशन करी हुई है, the current is very wide and warm and it is separated from the Sargasso Sea to its right, यानी कि इसके राइट साइड पे, करंट के राइट साइड पे सारगोसा की सी है और करंट के वेस्ट साइड पे आपका थोड़ा ठंडा पानी आता है जो कि ऊपर से ये वाले currents यहाँ पे लेके आ रहे हैं। तो कैन यू सी दिस, थोड़ा फिर से देख लीजिए, ये आपकी गल्फ स्ट्रीम है, ठीक है। थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो गल्फ स्ट्रीम की जो विड्थ है थोड़ी चौड़ी है। गल्फ स्ट्रीम के राइट पे क्या है, गल्फ स्ट्रीम के राइट पे सारगोसा सी है। गल्फ स्ट्रीम के लेफ्ट पे क्या है, ठंडा पानी है जो कि ऊपर से लैब्राडोर करंट लेकर आ रहा है। इसके बारे में बात करूँगा, अभी घबराइए मत, ठीक है। ये इसकी लोकेशन को हमने समझ लिया। गल्फ स्ट्रीम को क्या याद करना था, गल्फ स्ट्रीम कि ये फ्लोरिडा करंट ही आगे जाके गल्फ स्ट्रीम बन जाती है एंड ये आगे जाके आपकी बनती है नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट। जिस तरीके से प्रशांत महासागर में उत्तरी पैसिफिक ड्रिफ्ट बन रही थी, उसी तरीके से नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट यहाँ पर बन रही है। गल्फ स्ट्रीम की कई सारी ब्रांचेस बनती हैं, लेकिन वो कई सारी ब्रांचेस ना कुल मिला के एक ही आपकी स्ट्रीम बना देती हैं, ये नॉर्थ अटलांटिक करंट। ये देखिए कितना बड़ा ये नॉर्थ अटलांटिक करंट है, कितना बड़ा, बहुत ही मोटा ये वाला आपका जो करंट है, इसको हम लोग नॉर्थ अटलांटिक करंट यहाँ पे बोल रहे हैं। तो यहाँ तक कहानी क्लियर थी, ये नंबर वन करंट था, ये नंबर टू करंट था, ये नंबर थ्री करंट था। अब ये आगे जाकर के बहुत ही मोटा करंट बनेगा number four, that is also called as the North Atlantic current. अब इसकी क्या खास बात है? इसकी खास बात केवल इतनी है कि क्योंकि ये एक Warm Currents है और क्योंकि ये काफी हायर लैटिट्यूड्स तक जा रहा है, सो ये इन सभी इलाकों में, ये इन सभी इलाकों में जो मैंने यहाँ पे मार्क किए हैं, इनको हम लोग वेस्टर्न यूरोप के इलाके बोलते हैं, पश्चिमी यूरोप के देश बोलते हैं। इन सभी इलाकों में जो थोड़ा टेम्परेचर है ना, उसको थोड़ा बढ़ा देता है, क्योंकि गर्म पानी है, ऊपर जाएगा तो आसपास के टेम्परेचर को बढ़ाएगा ना। कायदे से यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्नोफॉल होनी चाहिए थी और वो होती भी है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे गर्म पानी जा रहा था तो वहां पर जो टेम्परेचर है वो थोड़ा फेवरेबल हो जाता है। The origin of ideal and favourable European type of climate of the western coast of Europe is due to the effects of the North Atlantic warm current. तो इसमें ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई ये क्योंकि Warm Currents है तो ये अपने आसपास के इलाकों में जो टेम्परेचर है थोड़ा उसको बढ़ा देता है, थोड़ा उसको बेहतर कर देता है। ठीक है, टेम्परेचर इसीलिए जो कोस्टल कंट्रीज जैसे कि ग्रेट ब्रिटेन हुआ, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, नीदरलैंड्स, इन सभी का थोड़ा हायर होता है ड्यूरिंग द विंटर। लेकिन अगर आप देखेंगे ना, सो ये काफी इंटरेस्टिंग फैक्ट इसलिए बन जाता है बिकॉज जो ये वाले एरियाज है ना दोस्तों, ये वाले एरियाज, इनका तो टेम्परेचर थोड़ा ठीक ठाक है, लेकिन जब आप इसी लैटिट्यूड पे थोड़ा अंदर जाएंगे, थोड़ा अंदर जाएंगे तो टेम्परेचर और बढ़ जाता है। क्यों? सॉरी, और कम हो जाता है, वहां पे और ठंड होती है। यानी कि सेम लैटिट्यूड पे आपको टेम्परेचर यहां पर थोड़ा हाई देखने को मिलेगा, यहां पे आपको टेम्परेचर थोड़ा कम देखने को मिलेगा। वाई? बिकॉज दोस्तों ये वाला आपका Warm Currents यहाँ पे फ्लो कर रहा था, एंड दैट इज वाई इस Warm Currents का जो क्लाइमेट के ऊपर इंपैक्ट है वो असल में काफी बड़ा इंपैक्ट देखने को मिलता है। इसके बारे में आपको केवल यही बात याद रखनी थी। हमने अभी तक अपने एक रूल का इस्तेमाल किया जिससे कि हमने बताया हरिकेन्स कैसे आते हैं, और हमने आपको गल्फ स्ट्रीम और नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट की कोई खास विशेषता के बारे में बात करी। अब हम बात करते हैं Cold Currents की। बिफोर दैट एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि जो चार currents हमने याद करे हैं। नंबर वन करंट आपके सामने है नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, नंबर टू आपका फ्लोरिडा करंट जो कि युकाटान चैनल से फ्लो करता है और गल्फ ऑफ मेक्सिको में फ्लो करता है, नंबर थ्री गल्फ स्ट्रीम जिसके साइड में हमें सारगोसा सी देखने को मिली, और नंबर फोर दोस्तों नॉर्थ अटलांटिक करंट जो कि काफ़ी ज़्यादा वाइड है और जो कि इन सभी एरियाज के टेम्परेचर को मॉडरेट करवाने में बड़ी भूमिका निभा रहा है। अब बढ़ जाते हैं Cold Currents की तरफ। Cold Currents केवल दो ही याद करवाऊंगा, बने बहुत हुए हैं यहाँ पर, बने बहुत हुए हैं लेकिन याद केवल दो करवा रहा हूं। ये देखिए, कई सारे हैं, Baffin Island current, Labrador current, फिर ये West Greenland current, East Greenland current और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपका कैनरी करंट। बने तो बहुत हुए हैं लेकिन मैं आपको केवल दो याद करने को बोलूंगा। एक आपको ध्यान रखना है लैब्राडोर करंट और दूसरा आपको ध्यान रखना है कैनरी करंट। कुल मिला के छह currents आपको नॉर्दर्न अटलांटिक ocean में ध्यान रखने हैं। अब जब हम बात करेंगे ठंडे currents की तो हमारे जो बाकी के रूल्स हैं, रूल नंबर टू एंड थ्री और उसके बाद रूल नंबर फोर, वो यहां पर लागू होने वाले हैं। ये देखिए, the Labrador current which is an example of a cold current, it originates in the Davis Strait. ठीक है, अब ये देखिए, इसकी फोटो को ध्यान से सुन लेना, समझ लेना। ये लैब्राडोर करंट है, ये वाला जो एरिया आप देख रहे हो ना, इसको कहा जाता है डेविस स्ट्रेट। ठीक है, ये ग्रीनलैंड का कॉन्टिनेंट है, ग्रीनलैंड के कॉन्टिनेंट के बिल्कुल लेफ्ट साइड में आपके आती है डेविस स्ट्रेट। अब ये ऊपर से नीचे आ रहा है, नॉर्थ से साउथ आ रहा है, तो इसको सदर्ली करंट कहेंगे, सही बात है। ये लैब्राडोर करंट जब ऊपर से नीचे आ रहा है तो नीचे आते आते यहाँ पे ये गर्म करंट के साथ जाके मिलेगा। तो सबसे पहली चीज क्या होगी, वही बात रिपीट करने वाला हूं। पहले जब ये हमारा रूल नंबर टू है कि भाई जब गर्म और ठंडा करंट मिलते हैं तो फॉग पैदा होती है जो कि नेविगेशन में दिक्कत करती है। ठंडा करंट है तो साथ में क्या लेकर आएगा, फाइटोप्लैंक्टन्स को लेकर आएगा। रूल नंबर थ्री, फाइटोप्लैंक्टन्स को लेकर आएगा तो फिशिंग ग्राउंड को पैदा करवाएगा। ये देखिए, ये आपके माने जाते हैं ग्रैंड बैंक्स। ग्रैंड बैंक्स का ये नाम है जो कि यूएस के हमें साइड पे देखने को मिलते हैं, सॉरी नॉर्थ अमेरिकन साइड पे देखने को मिलते हैं, नॉट यूएस के। और ये ग्रैंड बैंक्स के पास में आपका फिशिंग ग्राउंड काफी बड़ा देखने को मिल जाता है बिकॉज यहाँ पर ठंडा और गर्म करंट दोनों मिलते हैं और ये साथ में फाइटोप्लैंक्टन्स को भी लेकर आता है। ये आपका रूल नंबर टू और रूल नंबर थ्री। डेविस स्ट्रेट से स्टार्ट हुआ, flowing through the coastal waters of Newfoundland and Grand Bank merges with the Gulf Stream. ये आपका मर्ज गल्फ स्ट्रीम है, ये आपका गल्फ स्ट्रीम है, ठीक है, ये आपका गल्फ स्ट्रीम है, यहां पर आके इसने मर्ज कर लिया तो ये क्या हुआ सर, फॉग पैदा होगी। जब ये मर्ज करेगा तो फॉग पैदा होगी। Dense fogs are also produced due to convergence of Labrador cold current and the Gulf Stream, जो कि नेविगेशन में दिक्कत करती है। ये करंट क्योंकि ऊपर से नीचे आ रहा है तो साथ में अपने कई सारे आइसबर्ग्स को भी लेकर आता है और ये वाले आइसबर्ग्स आपको ग्रैंड बैंक और न्यू फाउंडलैंड तक भी देखने को मिल जाते हैं। इसी करंट की वजह से जो रूल नंबर थ्री हमारा लगता है, दैट इज कि ये फिशिंग ग्राउंड कैसे बनेगा भाई, जब ये दो चीजों को लेकर आएगा, zone of confluence of Labrador and Gulf Stream also bring supply of phytoplankton, जो कि वहां की फिश पॉपुलेशन को बढ़ा देगा। और इसी वजह से वहां पर क्या पैदा होगा सर, यहां पर पैदा होगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिशिंग ग्राउंड। अब ये फिशिंग ग्राउंड कहां का है, नॉर्थ अटलांटिक का फिशिंग ग्राउंड है, लेकिन क्योंकि ये उसमें भी वेस्टर्न साइड पे लोकेटेड है, so it is often called as North Western Atlantic fishing ground. आपके सामने North Western Atlantic fishing ground बन गया, ठीक है। ये वाला फॉग वाला आपको कॉन्सेप्ट मालूम है कि जब ठंडा और गर्म पानी मिलता है तो फॉग पैदा होती है, जैसे ठंडी और गर्म हवा मिलती है तो फॉग पैदा होती है। सर्दियों के टाइम पे आपने देखा होगा जब आपका ठंडा जो पानी है वो ऑब्वियसली नीचे रहेगा, गर्म पानी ऊपर रहेगा, तो it will create fog. We have explained all these things in the previous video, उसको जाकर के आप लोग देख सकते हैं। तो रूल नंबर टू एंड रूल नंबर थ्री के चलते लैब्राडोर करंट हमें काफी आसानी से क्लियर हो गया है।
आपको सवाल किस तरीके से आएंगे कि लैब्राडोर करंट ग्रीनलैंड के वेस्टर्न साइड पे फ्लो करता है या ईस्टर्न साइड पे फ्लो करता है, तो कौन सी साइड पे? ग्रीनलैंड के वेस्टर्न साइड पे फ्लो करता है, और ये आकर मिलता है कौन से करंट के साथ? गल्फ स्ट्रीम के साथ। इस तरीके से upsc आपसे सवाल पूछ सकती है। समझ आ गया? सेकेंड करंट जो कि ठंडा करंट है नॉर्दर्न अटलांटिक ocean का, very very important current, that is Canary current. और यहां पर मैं अपने रूल नंबर फोर का इस्तेमाल करने वाला हूं कि जब भी कोई ठंडा करंट किसी कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न कोस्ट पे फ्लो करता है तो वो क्या पैदा करवाता है? वो दोस्तों डेजर्ट्स को पैदा करवाता है, ठीक है। और वही चीज कैनरी करंट, पहले इसकी लोकेशन को समझेंगे, कहां पर है कैनरी करंट, ये देख सकते हैं आप लोग। कैनरी करंट की लोकेशन यहां पर आपको एक्सप्लेन करता हूं, ये रहा कैनरी करंट, ठीक है। अब कैनरी करंट शुरू हो रहा है यहां से और खत्म हो रहा है यहां पर, मर्ज हो रहा है किसके साथ जाकर के? Equatorial current, Atlantic north equatorial current के साथ जाकर मर्ज हो रहा है आपका Canary current. This current flows along the western coast of northern Africa between Madeira and Cape Verde. और ये वाला जो आपका करंट है ये असल में नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट की ही एक कंटिन्यूएशन है, लेकिन क्योंकि ये नॉर्थ से साउथ आता है तो इसलिए इसको कहा जाता है कि भाई ये साउथवर्ड जा रहा है। तो ये साउथवर्ड जा रहा है near the Spanish coast and flows to the south along the coast of the Canaries Islands. अब ये ठंडा करंट है, ठंडा करंट है तो ऊपर से नीचे आएगा, ठंडा पानी साथ लेकर आएगा। This current brings cold water of the high latitudes to warm water of low latitudes and finally merges with the north equatorial current. लेकिन रूल नंबर फोर क्या था? क्योंकि ये ठंडा करंट है तो इसीलिए ये वहां पे डेजर्ट्स को प्रोड्यूस करेगा और डेजर्ट्स की जो एरिडिटी है, जो उनकी ड्राइनेस है, उसको और ज्यादा बढ़ाएगा। So it increases the aridity of the deserts on the northwestern part of Africa. That is, it leads, it leads to the creation of the Sahara Desert. आप यहाँ पे देख सकते हैं इस मैप में जब ये वाला करंट यहाँ पर आ रहा था, ऊपर से नीचे आ रहा था, तो यहाँ पर कौन सा डेजर्ट है दोस्तों? यहाँ पर ही तो आपका सहारा डेजर्ट है, है कि नहीं? और यही फोटो यहाँ पर दिखाई हुई है, ये देखिए आपका सहारा डेजर्ट आपको यहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है, ये अफ्रीका में। और यहाँ पर आ रहा था कैनरी करंट, यहाँ पर आ रहा था Canary current. The Canary current also ameliorates the otherwise hot weather conditions of the western coast of North Africa. क्यों? क्योंकि ठंडा करंट है, वहां पे गर्मी बहुत होती है, तो थोड़ा सा, थोड़ी सी ठंडक भी लेकर आता है। ये हमारा रूल नंबर फोर हुआ जिसके माध्यम से हमने कैनरी करंट को यहाँ पे समझ लिया। सो ये है आपके दो cold currents. इस बेसिस पे हमने क्या समझ लिया? हमने cold currents को भी समझ लिया, हमने warm currents को भी समझ लिया। एक बार फिर से पूरी कहानी को रिवाइज कर लेते हैं, बिल्कुल एक मिनट भी नहीं लगेगा, केवल थर्टी सेकेंड्स लगेंगे। Number one current north equatorial current, number two current sir Florida current, number three current Gulf Stream, number four current आपका नॉर्थ अटलांटिक करंट है, नंबर फाइव करंट जो कि हमने लैब्राडोर करंट की बात करी, नंबर सिक्स करंट हमारे कैनरी करंट की बात करी। और इसमें हमने हमारे चारों रूल्स को भी अप्लाई करके देख लिया, जिसकी वजह से
साइक्लोन्स का आना, फॉग का आना, फिशिंग ग्राउंड्स का बनना और डेजर्ट्स का बनना, हमें चारों चीजें यहाँ पर क्लियर हो गई। वही वाले चार रूल्स जो पहले सीख कर आए थे वो यहाँ पे लागू हो रहे हैं, आपकी अंडरस्टैंडिंग को आसान कर रहे हैं। अब हम लोग बात करते हैं सदर्न अटलांटिक ocean की। यहाँ पर आप देख लीजिए आपके सामने फोटो बनी हुई है। यहाँ पर भी बहुत ही लिमिटेड चीजें आपको याद करनी होंगी बिकॉज हमें रूल्स मालूम है। सो यहाँ पर द साउथ इक्वेटोरियल करंट, ये आपका करंट नंबर वन है और दूसरा आपका ब्राजील करंट है। तो आपको मैंने बताया था एनईसी और एसईसी का तो बिल्कुल कहानी सिंपल है, कुछ भी याद नहीं करना। क्यों पैदा होते हैं, वही कहानी है सर, क्योंकि यहाँ पर आपकी साउथ वेस्ट में जो ट्रेड विंड्स होती हैं वो निकल कर आती, सॉरी साउथ ईस्ट की ट्रेड विंड्स निकल कर आती हैं, ठीक है, वो और नीचे से जो पानी आ रहा होगा वो भी तो उसको पुश करेगा। तो जी हाँ, यही बात लिखी हुई है। The SEC flows from the western coast of Africa to the eastern coast of South America, वही वाली कहानी बिल्कुल। अगर आप ocean की लोकेशन को तो जानते ही है ना, तो भाई यहां पर आपका ये क्या है, वेस्टर्न कोस्ट ऑफ अफ्रीका, और यहां पर आपका क्या है, eastern coast of South America. ये यहां से यहां फ्लो कर रहा है, ईस्ट से वेस्ट फ्लो कर रहा है, वेस्टर्ली डायरेक्शन में आपका ये वाला जो करंट है ये फ्लो कर रहा है। The current is more constant, stronger and of greater extent. In fact this current is continuation of the Benguela current. देखिए वही वाली दो बातें कि एक तो ट्रेड विंड्स, दूसरा आपका बेंगुएला करंट जो कि नीचे से आ रहा था, बेंगुएला करंट जो कि नीचे से आ रहा था वो उसको पुश कर रहा है, बिल्कुल सही बात है। सो ये उसको पुश करेगा, आपका एसईसी को फॉर्म करेगा। इसमें थोड़ी सी इंटरेस्टिंग चीज होती है, वो क्या है, ये चीज हमें और किसी ocean में देखने को नहीं मिलती। ये वाला जो करंट है जब ये यहां तक पहुंच जाता है ना, ये वाला करंट को थोड़ा ध्यान से देखना, जब ये वाला करंट दोस्तों यहां तक पहुंच जाता है तो असल में ये स्प्लिट कर जाता है, एक ब्रांच ऊपर जाती है, एक ब्रांच नीचे आती है। जो नीचे आने वाली ब्रांच है वो तो हमें मालूम है कि वो तो ब्राजील करंट बनेगी नीचे आकर, वो तो दूसरा हमारा warm currents है जो हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, दूसरा warm currents है। लेकिन जो इसकी ऊपर जाने वाली ब्रांच है ना वो थोड़ी इंटरेस्टिंग है, वो असल में ब्रांच ऊपर जाकर नॉर्दर्न अटलांटिक ocean में चली जाती है। केवल जानने के लिए इंटरेस्टिंग फैक्ट है बता रहा हूं, याद वाद करने की कोई आवश्यकता नहीं है। One of the branch of this current turns southward and continues as Brazil warm current parallel to the east coast of South America. That's it. ऊपर वाली ब्रांच हमें जानने की आवश्यकता ही नहीं है। और इसके बाद हमारा आ गया ब्राजील का करंट। सो, जब हम ब्राजील करंट में एंटर करते हैं, it is characterized by high temperature, obviously क्योंकि warm currents है, और ये वाला जो warm currents है ये गर्म होगा, सो इसीलिए ये आसपास के इलाकों के टेम्परेचर को बढ़ा देता है। Thereafter it is deflected eastward due to the deflective force of the rotation of earth, और ये उसके बाद जो है it flows in easterly direction under the influence of the westerlies. वही कहानी, हमने क्या करना है, हमने तो बस राउंड पूरा करवाना है। तो राउंड जो यहां से शुरू हुआ था वो यहां पर आया, उसके बाद ये यहां पर जाना शुरू कर जाएगा, तो साउथ अटलांटिक करंट यहां पर आना बन जाएगा, ठीक है। नाउ ये क्या है, एक warm currents है दोस्तों, ये भी साइक्लोन्स को लेकर आएगा, ठीक है, ये भी साइक्लोन्स को लेकर आएगा। हमारा रूल नंबर वन यहां पर भी लागू होगा, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इसमें क्या है, इसका जो डिफाइनिंग पॉइंट है, जो इसकी सबसे खास विशेषता है जो कि आपको ध्यान रखनी है, वो असल में साइक्लोन्स वाली नहीं है। इसमें डिफाइनिंग चीज क्या है, एक छोटा सा करंट आता है, फॉकलैंड करंट। ये यहाँ पे छोटे से आइलैंड्स हैं फॉकलैंड के नाम से। ये फॉकलैंड करंट ना असल में ये एक नॉर्दर्ली करंट है, क्योंकि ये साउथ से शुरू होता नॉर्थ तक जाता है। It is a northerly current जो कि आगे जाकर के ब्राजील करंट के साथ यहां पर जाकर के मिक्स होता है, जो कि आगे जाकर के ब्राजील करंट के साथ मिक्स होता है। और ये इसकी सबसे खास बात है, the Falkland cold current coming from the south merges with the Brazil current near the 40 degree south latitude. यहां पे केवल फॉकलैंड cold current की लोकेशन को बड़ा ध्यान से देखना, कई बार सवाल आ चुका है, दैट्स वाई बोल रहा हूं। ये जो फॉकलैंड का cold current है ये यहां पर आकर के इसके साथ मर्ज होता है, और ये कहां पर है, ये साउथ अमेरिका के ईस्टर्न कोस्ट पे, इनफैक्ट साउथ ईस्टर्न कोस्ट पे देखने को मिलता है। समझ आई बात? यही आपको दो currents ध्यान रखने हैं अपने सदर्न अटलांटिक ocean में। कौन से कौन से? Number one south equatorial current, number two Brazil current. अब कहानी को आगे बढ़ाएंगे, वही कहानी सिंपल है। यहां पर cold currents आपके तीन आपको ध्यान रखने हैं। एक मैंने आपको फॉकलैंड करंट ऑलरेडी याद करवा दिया, उसकी लोकेशन। बेंगुएला करंट कई बार सवाल पूछा जा चुका है। और वेस्ट विंड ड्रिफ्ट आपका स्टैंडर्ड वही वाला ड्रिफ्ट है जो कि पीछे से आ रहा था। ये केप हॉर्न याद है, पिछली वीडियो में बात करी थी केप हॉर्न की। सो ये वाला जो आपका पैसिफिक ocean में आ रहा था, ये वाला आपका आगे जाकर के अटलांटिक सर्कमपोलर करंट, ये वही वाला तो है वेस्ट विंड ड्रिफ्ट, है ना। और ये वेस्ट विंड ड्रिफ्ट सेम कहानी आगे बढ़ेगी, इसको डिस्कस करेंगे। पहले बेंगुएला करंट को देख लेते हैं। अब सबसे पहले बेंगुएला करंट की बात कर लेते हैं। तो बेंगुएला करंट अगेन हमें उस सर्कल को पूरा करना है। पूरा सर्कल यहां से स्टार्ट होगा, नंबर वन, नंबर टू, और उसके बाद जब ये आगे बढ़ जाता है तो यहां पर आके बेंगुएला करंट शुरू हो जाता है, राइट। बेंगुएला करंट कहां फ्लो कर रहा है? ये अफ्रीका के वेस्टर्न कोस्ट पे दोस्तों फ्लो कर रहा है। कई बार इसको लेके सवाल आ चुका है, तो इसीलिए बोल रहा हूं ध्यान से सुन लो इस बात को। सो बेंगुएला करंट क्या है? It is a cold current, it flows from south to north. बिल्कुल सही बात है, अभी देखकर आए हैं सर, ये साउथ से नॉर्थ की तरफ जाता है तो इसको नॉर्दर्ली करंट बोलेंगे। Along the western coast of South Africa हमने इसका जो है लोकेशन समझ लिया। फर्दर नॉर्थवर्ड ये वाला जो करंट है ये मर्ज कर जाएगा साउथ इक्वेटोरियल करंट के साथ, तो ये ऊपर जाता रहेगा, ऊपर जाता रहेगा, तो ये इसके साथ मर्ज कर रहा है साउथ इक्वेटोरियल करंट के साथ जाकर के ये वाला करंट आपका मर्ज कर रहा है। Benguela current is responsible for increasing the dryness of the Namib and the Botswana deserts. तो ये वाले जो आपके डेजर्ट्स बनते हैं ना, यहाँ पर मैप में दिखाई नहीं हुए, ये वाले आपके डेजर्ट्स यहाँ बनते हैं। नामिब डेजर्ट यहाँ बनता है, नामिबिया का आपने नाम सुना होगा, नामिब डेजर्ट यहाँ बनता है, बोट्सवाना डेजर्ट जस्ट इसके बाजू में बनता है। तो ये वाले जो डेजर्ट्स की आपकी ड्राइनेस है ये बेंगुएला करंट इंक्रीज करवाता है। ये क्या था हमारा? ये हमारा रूल नंबर फोर था कि अगर कोई Cold current है जो कि किसी कॉन्टिनेंट के वेस्ट कोस्ट पे जा रहा है तो वो वहां पर क्या करवाएगा, वो वहां पे डेजर्ट्स को फॉर्म करवाएगा। और इसने वही किया, बिल्कुल हमारे रूल को फॉलो किया है, कुछ ब्रेक नहीं, कोई एक्सेप्शन नहीं है ना, तो बिल्कुल अच्छे तरीके से इसको फॉलो करते हुए बेंगोला करंट आपको समझ आ गया। फॉकलैंड करंट छोटा सा करंट है, ये भी आपको जानना जरूरी है। The cold waters of the Antarctic Sea flows in the form of Falkland current from south to north along the eastern coast of South American up to Argentina. ठीक है, तो इसकी लोकेशन को देखो, ये रहा आपका फॉकलैंड करंट। तो ये जाता है, ठंडा पानी है जो कि अंटार्कटिका से आ रहा है, वही वाला पानी ऊपर जा रहा है। यहाँ पर फॉकलैंड के नाम से आइलैंड्स हैं जिसकी वजह से ये नाम दिया गया है, और ये साउथ अमेरिका के ईस्टर्न कोस्ट पे फ्लो करता है अप टू अर्जेंटीना, और यही आपको जानना है। ये करंट जो है आगे जाकर के ब्राजील करंट के साथ मिलता है, क्योंकि ठंडा करंट है तो ये कई सारे आइसबर्ग्स को लेकर आता है, इसीलिए इसकी बात कर रहे हैं। छोटा सा करंट है लेकिन रेलिवेंट बहुत है, बिकॉज ये आपके 30 डिग्री के साउथ लैटिट्यूड्स तक भी आपका जो है काफी ठंडक को ले आता है, इसीलिए इसके बारे में बात कर रहे हैं। अदरवाइज इस करंट की और कोई विशेषता यहां पर नहीं है। एंड फाइनली आपका एक करंट बच जाता है, that is the west wind drift. जो हमने चर्चा पैसिफिक ocean में करी थी वही चर्चा यहां करेंगे कि ये फ्लो कहां करता है। 40 से 50 डिग्री साउथ के लैटिट्यूड्स में ये वाले वेस्ट विंड ड्रिफ्ट फ्लो करती है, और ये बहुत बढ़ क्यों जाती है, because of the roaring forties, because of the furious fifties and because of the shrieking sixties. So ये सारी की सारी क्या है, ये सारी की सारी वेस्टर्लीज हैं, इसीलिए जो वेस्ट विंड ड्रिफ्ट होती है ये काफी स्ट्रॉन्ग करंट मानी जाती है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो अंटार्कटिक सर्कम पोलर करंट लिखा हुआ है, इसी को तो हम लोग वेस्ट विंड ड्रिफ्ट बोलते हैं। I almost feel like I am repeating myself, क्योंकि हम ये बातें पढ़ चुके हैं पैसिफिक ocean में, वही बातें आज हम दोबारा से देख रहे हैं। सो जी हाँ, जो आपका पीछे से आ रहा था करंट वेस्ट विंड ड्रिफ्ट का, वो आगे बढ़ भी रहा है, केप हॉर्न में भी आपका आगे बढ़ रहा है, और यहाँ पर भी आप लोग क्लियरली देख सकते हैं कि ये आपका अंटार्कटिक सर्कम पोलर हमें करंट यहाँ पे देखने को, also called as west wind drift देखने को मिल रहा है। इसको लेके upsc ने अभी तक क्वेश्चन पूछा नहीं है, लेकिन अगर क्वेश्चन पूछेगा तो यही क्वेश्चन आएगा कि ये इतना स्ट्रॉन्ग क्यों होता है, तो उसका कारण बड़ा सिंपल है, क्योंकि ये वेस्टर्लीज के इन्फ्लुएंस पे फ्लो करती हैं, और ये जो वेस्टर्लीज आपकी furious furious fifty, shrieking sixties, roaring forties के अंदर आता है, दैट इज वाई ये वाला करंट काफी स्ट्रॉन्ग बन जाता है। सो फाइनली हमारी पूरी कहानी यहाँ पे खत्म हो जाती है। ये वाले हमने आपको चार currents याद करने को बोले। पहला आपका एसईसी है, दूसरा आपका ब्राजील करंट है, तीसरा आपका, अ, वेस्ट विंड ड्रिफ्ट है, चौथा आपका बेंगुएला करंट है, पांचवा आपका फॉकलैंड करंट है। वेरी वेरी सिंपल स्टोरी। एक बार फिर से इसको यहां पर भी रिवाइज कर लीजिए। ये देखिए आपके सामने है, थोड़ा सा ये छोटा दिख रहा होगा आपको। ये हमने नंबर वन याद करा था Atlantic north equatorial current, number दो हमने याद करा फ्लोरिडा करंट, नंबर तीन याद करा गल्फ स्ट्रीम, नंबर चार याद करा नॉर्थ अटलांटिक करंट, ठीक है। नंबर पांच हमने याद करा सर लैब्राडोर करंट, नंबर छह हमने याद करा कैनरी करंट, नंबर सात हमने देखा साउथ अटलांटिक इक्वेटोरियल करंट, नंबर आठ हमने देखा ब्राजील करंट, नंबर नौ हमने देखा फॉकलैंड करंट, नंबर टेन हमने देखा वेस्ट विंड ड्रिफ्ट, नंबर इलेवन हमने देखा बेंगुएला करंट। अब पिछली बार मैंने कहा था कि दो currents तो आपको याद करने की आवश्यकता ही नहीं है। कौन से? एनईसी याद करने की आवश्यकता नहीं है, एसईसी याद करने की आवश्यकता नहीं है। तो ग्यारह में से बच गए नौ, और एक और आई कैन टेल यू कि याद करने की आवश्यकता नहीं है, वो ये वाला है वेस्ट विंड ड्रिफ्ट। तो दोस्तों केवल आठ आपको याद करने हैं। लोकेशंस अगर आपको ध्यान में होंगी तो बस आपको कोई तकलीफ यहां पर नहीं होने वाली है। इस तरीके से आप अपनी अटलांटिक ocean के currents को यहां पर समाप्त कर सकते हैं। ऑल्सो शुरू करने के पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, pathfinder आपके लिए लाया है अग्निपथ बैच, जो कि इंडिया का सबसे अफोर्डेबल, सबसे कॉम्प्रिहेंसिव बैच है। केवल और केवल आठ हजार रुपए में आपकी प्रीलिम्स और मेंस दोनों की तैयारी करवाई जा रही है, जिसमें कि आपको नौ सौ से भी अधिक घंटे की लाइव क्लासेस अवेलेबल करवाई जा रही हैं। This also includes test series, आपको इसके लिए अलग से एनरोल नहीं करना है, इसी प्राइस में आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जा रही है। अगर आप लोग प्रीलिम्स क्लियर करते हैं, मेंस मेंटोरशिप आपको करवाई जाएगी ब्यूरोक्रेट्स के द्वारा। अगर आप लोग मेंस क्लियर करते हैं तो इंटरव्यू गाइडेंस देने का भी इसमें वादा हम लोग आपको कर रहे हैं। कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट वो आपको अवेलेबल करवाया जाएगा। और ये बैच हिंदी में भी अवेलेबल है। Pathfinder Bodh Hindi batch launch कर दिया गया है मात्र आठ हजार रुपए में, जिसमें कि अगेन आपको सारी सिमिलर ऑफरिंग्स यहां पर भी दी जा रही हैं। अगर आप लोग केवल टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं मात्र तीन हजार रुपए में। इंडिविजुअल टेस्ट सीरीज आपको प्रीलिम्स की मिलती है और मात्र तीन हजार रुपए में ही आपको टेस्ट सीरीज यहाँ पर मेंस की मिल जाती है। इसमें दोस्तों आपको कोई भी हमारा प्रोडक्ट परचेज करना है तो जस्ट इंश्योर कि आप लोग अनी upsc कोड का इस्तेमाल कर रहे हैं और आपको ये वाले प्राइसेस अवेलेबल हो जाएंगे। तो चलिए अब लोग हम, अब हम लोग हमारी वीडियो को शुरू करते हैं। ऑल राइट, शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। तो सबसे पहले तो आप नॉर्दर्न इंडियन ocean को देखेंगे। जिस तरीके से हमने अभी तक हमारी लेक्चर सीरीज को प्रोसीड किया है, हमने क्या देखा था, आपको थोड़ा सा मैं आपकी मेमोरी को रिफ्रेश करवा दूं। पैसिफिक ocean में मैंने आपको क्या बताया था कि एक आपकी नॉर्थ पैसिफिक ocean है, एक आपकी साउथ पैसिफिक ocean है, करेक्ट है। नॉर्थ पैसिफिक ocean में मैंने आपको क्या बताया था कि कुछ आपके warm currents हैं, कुछ आपके cold currents हैं। सिमिलर हमने फॉलो किया था साउथ पैसिफिक ocean में कि कुछ आपके warm currents हैं, कुछ आपके cold currents हैं। और अगर मैं यहां पे पैसिफिक ocean की जगह ये लिख दूं कि अटलांटिक ocean है, तब भी यही कहानी फॉलो होती है। वहां पर भी जो उनका नॉर्दर्न पार्ट है उसमें कुछ warm currents हैं, cold currents हैं, जो उनका सदर्न पार्ट है वहां पे कुछ warm currents हैं, cold currents हैं। लेकिन इंडियन ocean के केस में ऐसा नहीं होता। ऐसा क्यों नहीं होता? ये देखिए, ये वाला जो आपका पार्ट है ये अटलांटिक ocean का पार्ट है। तो अटलांटिक ocean का जो पार्ट है दोस्तों, ये एक ऐसा पार्ट है जिसमें कि पूरा ऊपर से लेके नीचे तक ये वाली ocean ओपन है। सिमिलरली अगर आप पैसिफिक ocean की बात करेंगे तो ये वाला पार्ट और यहां से ये वाला पार्ट पैसिफिक ocean का है। यहां पर भी आप देख सकते होंगे कि जो पैसिफिक ocean का पार्ट है वो भी यहां पर ओपन है, यहां पर ओपन है, और ये यहां पर ओपन है, और ये यहां पर भी ओपन है। यानी कि ऊपर नीचे आपको कंप्लीटली ये एक खुला महासागर देखने को मिलता है। लेकिन इंडियन ocean के केस में ऐसा नहीं है। इंडियन ocean अगर हम इक्वेटर की लाइन को ड्रॉ करेंगे तो समवट इस तरीके से बनती है।
इक्वेटर की लाइन को अगर मैंने ड्रॉ कर दिया तो अब आप ध्यान से देखना इस बात को कि नॉर्दर्न इंडियन ocean यानी कि जो ये वाला पार्ट है, यानी कि इक्वेटर के ऊपर आने वाला जो हिस्सा नॉर्दर्न इंडियन ocean का है, ये ऊपर से बंद हुआ, बंद है। यहां पर जो अटलांटिक ocean था ये ऊपर से खुला हुआ था, ये ऊपर से खुला हुआ था। Can you see this? और जो पैसिफिक ocean है ये ऊपर से खुला हुआ था, लेकिन जो इंडियन ocean है ये ऊपर से बंद है। यहां पर इसको, यहां पर क्या मिल जाता है, कॉन्टिनेंट्स मिल जाते हैं। हाँ, नीचे लगभग सेम है, नीचे नीचे खुला हुआ है, जैसे आपका पैसिफिक ocean था ये नीचे से खुला हुआ था, वैसे ही इंडियन ocean भी नीचे से खुला हुआ है। नाउ इसको ज्योग्राफिकल भाषा में हम लोग क्या बोलते हैं कि जो नॉर्दर्न इंडियन ocean है ये क्या है, it is a land locked ocean, यानी कि ऊपर इसको धरती के द्वारा लॉक किया गया है। और इसी वजह से आप एक चीज का अंदाजा अगर यहां पे लगा पाएंगे कि ये इक्वेटर के ऊपर जो नॉर्दर्न इंडियन ocean का एरिया है यहां पर हमें ठंडे currents देखने को नहीं मिलेंगे। क्यों? यहां पर हमें ठंडे currents देखने को मिलते थे, यहां से आते ठंडे currents इस एरिया में आते थे, ऊपर से ठंडा पानी नीचे लेकर आते थे। यहां पर भी हमें ठंडे currents देखने को मिलते थे। याद कीजिए ओएशियो करंट की बात करते थे हम लोग, यहां पर हम लोग बात करते थे कैनरी करंट की। लेकिन नॉर्दर्न इंडियन ocean में हमें किसी प्रकार के cold currents देखने को नहीं मिलने वाले हैं। ये बात मैं आपको आगे जाके समझाऊंगा और अच्छे से, लेकिन इसमें एक और नई चीज सामने आती है। तो ये पहली एक्सेप्शन है जो कि हमें नॉर्दर्न इंडियन ocean में समझनी होगी कि यहां पर ठंडी धाराएं हमें देखने को नहीं मिलती हैं। सेकेंड थिंग, जो यहां पे warm currents हैं वो यहां पर कैसे हैं। नाउ अगर हम लोग बात करते हैं पैसिफिक ocean की या फिर अगर हम लोग बात करते हैं अटलांटिक ocean की, सो वहां पर जो आपकी warm currents थी वो हमें कैसे देखने को मिलती थी? यहां पर इस तरीके से करंट गया, उसके बाद इस तरीके से करंट गया, उसके बाद इस तरीके से करंट गया। सिमिलरली यहां पर भी पैसिफिक ocean में यहां से यहां करंट गया, फिर यहां से यहां कोरोशियो करंट गया, ऊपर जाएंगे तो आगे जाके नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट आएगा वगैरह वगैरह, इस तरीके से फ्लो करता था। लेकिन यहां पर दोस्तों जो आपके गर्म currents भी हैं वो शुरू यहां से तो हो जाते हैं, ठीक है, लेकिन ध्यान दीजिए अगर आपको मालूम होगा कि ये वही वाला इलाका है जहां पर हमें मॉनसून विंड्स देखने को मिलती हैं। सो मॉनसून विंड्स इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट विंड्स बन जाती हैं इस पूरे के पूरे इलाके में कि यहां पर जो बहने वाली आपकी धाराएं हैं, ocean currents हैं, वो भी असल में मॉनसून विंड्स से ही प्रभावित होती हैं। सो दो रूल्स आपको ध्यान रखने हैं, मैंने दोनों बातें आपको समझा दी हैं कि नॉर्दर्न इंडियन ocean में नंबर वन पॉइंट हमें cold currents देखने को नहीं मिलते हैं। नंबर टू पॉइंट, जो warm currents हैं ये हमें यहां पर जो भी देखने को मिलेंगे मानसून विंड्स की वजह से ही देखने को मिलेंगे। बस इन्हीं दोनों बातों का अगर आप ध्यान रख लेंगे, बाकी कहानी काफी आसान है। नीचे वाली कहानी बिल्कुल सिमिलर है, यहाँ से यहाँ आपका पहले करंट जाएगा, फिर यहाँ नीचे करंट आएगा, फिर यहाँ पे ऐसे करंट जाएगा और यहाँ पे इस तरीके से करंट आएगा। ये वाला साइकिल तो आपका पूरा हो जाएगा, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यानी कि दक्षिणी हिंद महासागर में हमें कोई यहाँ पर नई कहानी याद नहीं करनी पड़ती, कोई नई कहानी यहाँ पे समझनी नहीं पड़ती। लेकिन उत्तरी हिंद महासागर में हमारी कहानी काफी बदल जाती है। ये वाले दो नए नियम हैं जो कि आपको यहाँ पे विशेष रूप से ध्यान रखने होंगे। अब देख लीजिए जो मानसून विंड्स हैं वो हमें किस तरीके से देखने को मिलती हैं। मानसून विंड्स हमें भारत में समर के सीजन में इस तरीके से देखने को मिलती हैं। किधर से आ रही हैं? साउथ वेस्ट एरिया में से आ रही हैं, इसीलिए हम इनको साउथ वेस्ट मानसून विंड्स बोलते हैं। ये वाला आपका एरिया साउथ वेस्ट का है, जहां से विंड ओरिजिनेट करती है उस तरफ से इसकी डायरेक्शन नापी जाती है। और जो विंटर में यानी कि सर्दियों के मौसम में जो आपकी विंड्स आ रही हैं ये नॉर्थ ईस्ट के इलाके से आ रही हैं। बिल्कुल सही बात है, ये नॉर्थ ईस्ट के इलाके से विंड्स आपकी आ रही हैं। सो यहाँ पर जो नॉर्थ ईस्ट मानसून विंड्स हैं वो सर्दियों में हमारे oceanic currents को इन्फ्लुएंस करती हैं। और इसी से एक और तीसरी चीज जो आपको यहाँ पे याद रखनी होगी वो क्या है वो भी समझ लीजिए। जो पैसिफिक और अटलांटिक ocean की बात करते हैं तो यहाँ पर जो currents हैं दोस्तों वो इस तरीके से फ्लो करते हैं। वेरी सिंपली इस तरीके से करंट फ्लो करते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहां से करंट इस तरीके से गया और ये वाला करंट यहां पे इस तरीके से पूरा हो जाता है, ये साइकिल पूरा हो जाता है। ना ये वाले जो currents का साइकिल है ये हर साल हर महीने ऐसा ही चलता रहता है, हर साल, मतलब कि पूरे साल में इसमें आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलता। मैं रिपीट कर रहा हूं, पैसिफिक और अटलांटिक ocean में हमें उनके नॉर्दर्न पार्ट्स में या फिर सदर्न पार्ट्स में कोई चेंज देखने को नहीं मिलता। यहां पर क्या हमें कोई चेंज देखने को मिलता है? नो। यहां पर क्या हमें कोई चेंज देखने को मिलता है? नो। लेकिन अगर हम लोग नॉर्दर्न इंडियन ocean की बात करें तो यहां पर तीसरी चीज आ जाएगी, क्योंकि सर्दियों और गर्मियों के हिसाब से जो मानसून विंड्स हैं उनकी डायरेक्शन, उनकी दिशा यहां पर बदल रही है, इसीलिए यहां पर जो बहने वाले oceanic currents होंगे उनमें हमें एक ही साल के अंदर चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। गर्मियों में उनका डायरेक्शन अलग होता है बिकॉज उनके जो इन्फ्लुएंस करने वाली विंड्स होती हैं वो ये वाली होती हैं। सर्दियों में उनका डायरेक्शन अलग होता है बिकॉज उनको इन्फ्लुएंस करने वाली विंड्स ये वाली होती हैं। ये वाली तीसरी चीज है जो कि आपको समझनी होगी। एंड बिलीव मी, ये वाला क्वेश्चन कई बार मेंस में भी आपको देखने को मिल चुका है और इसको हम लोग क्या बोलते हैं? रिवर्सल। बस ये तीन फैक्ट्स आपको ध्यान रखने हैं with respect to northern Indian Ocean कि पहला cold current नहीं है, दूसरा warm currents are being influenced by the monsoon winds, और तीसरा इन मानसून विंड्स की वजह से यहाँ पे इनकी धाराओं में रिवर्सल देखने को मिल जाता है। और यही बात यहाँ पे लिखी हुई है, the current systems of the northern Indian Ocean are largely controlled and modified by the monsoon winds.
बस यही बात अब आपको समझनी है। अब बहुत आसान केस है इंडियन ocean, क्योंकि ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट से घिरा हुआ है। Africa and Australia does not present most favourable condition for the development of permanent and consistent system of ocean currents similar to Atlantic and Pacific oceans, and इसीलिए the currents in the northern Indian Ocean change their flow direction twice a year due to north east and south west monsoon winds. बस ये लाइन आपको ध्यान रखनी है कि पहले वाला रूल, यहाँ पर हमें ठंडे currents देखने को नहीं मिलते। दूसरे वाला रूल, यहाँ पर हमारे जो विंड सिस्टम्स हैं ये मानसून विंड से प्रभावित हैं। एंड तीसरा रूल कि इनकी जो डायरेक्शन है ये भी आपकी बदलती है twice a year due to north east and south west monsoon wind. तो ये तीन चीजों को ध्यान रखिएगा, दैट्स इट, इतनी ही कहानी आपको ध्यान रखनी है। अब हम इनकी डायरेक्शंस को समझ लेते हैं। हेंस हम लोग कह सकते हैं कि नॉर्दर्न इंडियन ocean में केवल हमें दो ही currents देखने को मिलते हैं। एक करंट को दोस्तों नॉर्थ ईस्ट मानसून करंट कहा जाता है और दूसरे करंट को साउथ वेस्ट मानसून करंट कहा जाता है। अगर मैं आपके साथ नॉर्थ ईस्ट मानसून करंट की बात करूं, ये पूरी कहानी यहां पे लिखी हुई है, हमें समझना है इसकी डायरेक्शन को। अब देखिए नॉर्थ ईस्ट मानसून करंट किस सीजन में आएगा, ये आएगा विंटर सीजन में। यहां पर लिखा भी हुआ है currents of Indian Ocean during the winter season. चलिए अब विंटर सीजन में जो डायरेक्शन है वो किधर से आ रही है, इधर से डायरेक्शन आ रही है, इधर से विंड्स की डायरेक्शन आ रही है। तो यहां पर जो पानी होगा, यहां पर जो पानी होगा, ये पानी भी इस विंड की डायरेक्शन में ही जाना शुरू कर देगा। देखिए उधर से ऊपर से विंड आ रही है, सो पानी भी ऐसे जाना शुरू कर देगा, पानी भी ऐसे जाना शुरू करेगा। इसको थोड़ा ध्यान से देख लो, थोड़ा ध्यान से देख लो, थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है आपको समझने में। एक बार फिर से समझाता हूं। यहां से ऊपर से विंड आ रही है, नॉर्थ ईस्ट विंड्स आ रही हैं, सो पानी भी इस तरीके से जाना शुरू करेगा, पानी भी इस तरीके से जाना शुरू करेगा। अब ये वाला जो तरीका है, ये कौन सा तरीका हुआ, ये हुआ दोस्तों एंटी क्लॉकवाइज करंट। सो पानी एंटी क्लॉकवाइज दिशा में जा रहा है और यही वाली दिशा होती है आपकी सर्दियों के टाइम पे। अगर हम लोग साउथ वेस्ट की बात करें तो वहां पर कहानी बदल जाती है, क्योंकि विंड्स किधर से आ रही हैं, विंड्स आ रही हैं साउथ वेस्ट डायरेक्शन से। सो पानी भी इनके साथ साथ यहां से इस तरीके से फ्लो करना शुरू करेगा और साइकिल को इस तरीके से कंप्लीट करेगा। फिर से देख लो, विंड्स आ रही हैं नीचे से, पानी भी इसके साथ साथ इस तरीके से फ्लो करना शुरू करेगा और ये साइकिल को इस तरीके से पूरा कर देगा। अब आपका जो डायरेक्शन ऑफ फ्लो है ये क्या बन गया, क्लॉकवाइज बन गया। समझ आ गई बात? यही दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। सर्दियों में आपका जो डायरेक्शन ऑफ फ्लो है it is being influenced by the north east monsoon winds, और यहां पर इसमें जो फ्लो है वो एंटी क्लॉकवाइज है। गर्मियों में जो आपका डायरेक्शन ऑफ फ्लो है it is being influenced by the south west monsoon winds, और जो आपका फ्लो है it is in the clockwise direction. बस ये कहानी यहां पे लिखी हुई है।
North east monsoon winds blow from land to the ocean during winter season and thus westward blowing northeast monsoon currents are produced between Andaman and Somali. This current flows to the south of 5 degree north latitude. उसके बाद this there is complete reversal in the direction of monsoon winds during summer season. In other words, northeasterly direction of winter monsoon winds becomes southwesterly during summer season in the northern hemisphere. तो इसको हम लोग रिवर्सल बोलते हैं। आप देखिए यहाँ पर विंड्स जो हैं ये कंप्लीटली एक दूसरे के ऑपोजिट हो चुकी हैं, साउथ वेस्ट से आने वाली विंड्स और इधर से नॉर्थ ईस्ट से आने वाली winds. So these winds are completely opposite to each other, बिल्कुल सही बात है। और यही आपका जो रिवर्सल मानसून विंड्स का है, यही रिवर्सल हमें यहाँ पे currents में देखने को मिल जाता है। दैट्स इट, इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। The reversal of direction of monsoon winds also reverses the direction of oceanic currents during the summer season. And इसीलिए जब समर सीजन आता है तो नॉर्थ ईस्ट मानसून के currents भी डिसअपियर कर जाते हैं and south west monsoon currents are also developed over here. That's it. ये वाली कहानी आपको ध्यान रखनी है नॉर्दर्न इंडियन ocean के गर्म currents के बारे में। Cold currents के बारे में आपको मैंने बता चुका हूं कि क्योंकि ये पूरा का पूरा जो आपका इलाका है नॉर्दर्न इंडियन ocean का, ये लैंडलॉक्ड है, सो इसमें आपका ठंडा पानी आता ही नहीं है एंड हेंस यहां पर आपको कोई भी प्रकार के ठंडी धाराएं देखने को नहीं मिलती हैं। It is completely devoid of any cold currents जो भी आपको यहां पर बाकी महासागरों में देखने को मिल जाते थे। क्लियर है कहानी? एक बार फिर से रिवाइज कर लो, फिर हम आगे बढ़ जाएंगे। आगे की कहानी काफी आसान है। तीन रूल्स आपको ध्यान रखने हैं। पहला कि सर नॉर्दर्न इंडियन ocean में कोई भी आपका cold current नहीं आता। दूसरा, यहां पर जो warm currents हैं they are being influenced by monsoon winds. And तीसरा, इनके जो मानसून विंड्स हैं इनमें हमें मौसम के हिसाब से एक ही साल के अंदर रिवर्सल देखने को मिल जाता है। अब हम लोग आगे बढ़ जाते हैं और बात कर लेते हैं सदर्न इंडियन ocean की। ये कहानी काफी आसान है। इसमें पहले हम लोग बात करेंगे warm currents की। सो वेरी सिंपली आपके सामने है नंबर वन warm current आता है साउथ इक्वेटोरियल करंट, जैसे हमने पहले देखा था। सो ये वाला करंट यहां से इस तरीके से जाता है। उसके बाद नंबर दो आता है अगुलहास करंट, जो कि आपका यहां पर जा रहा है, एज यू कैन सी ये वाला अगुलहास करंट है। और नंबर तीन यहां पर आता है मोजाम्बिक करंट। वैसे तो यहां पर एक ही करंट आना चाहिए था, लेकिन क्योंकि ये मैडागास्कर का ज्योग्राफिकल एरिया हमें देखने को मिल रहा है, इसकी वजह से यहां पर करंट असल में दो में बट जाता है। ये वाला करंट जो साउथ इक्वेटोरियल करंट जो यहां से बढ़कर यहां पे आना शुरू हुआ था, अब रास्ते में इसको मिला, क्या मिला, एक ऑब्स्ट्रक्शन मिला। ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से क्या हुआ कि ये वाला करंट बट गया, थोड़ा इधर आ गया, थोड़ा इधर आ गया, और इसी को हमने नंबर टू बोल दिया, इसी को हमने नंबर थ्री बोल दिया। अब इनके बारे में बात कर लेते हैं। South equatorial current, the currents of southern Indian Ocean are least affected by the direction of monsoon winds. इसलिए यहां पर जो हमारे रूल्स थे पहले वाले वो लागू भी होते हैं। जो रूल्स हम लोग पहले पढ़कर आए थे, रूल नंबर वन, टू, थ्री एंड फोर, वो चीजें यहां पर लागू भी होती हैं।
The South Equatorial Current flows from east to west between 10 degree south and 15 degree south latitudes from the Australian coast to the African coast. ये देखो आपके सामने हम लोग दिखा देते हैं फोटो। सो ये कौन सा कोस्ट है? ये आपका कोस्ट बन जाता है ऑस्ट्रेलिया का कोस्ट और ये आपका कोस्ट बन जाता है अफ्रीका का कोस्ट। तो ये यहां से शुरू होता होता यहां तक पहुंच जाता है। इसको हम लोग बोल रहे हैं south equatorial current. After being obstructed by the Madagascar, क्योंकि यहां पर आ गया मैडागास्कर, ये वाला एरिया आपका बन गया मैडागास्कर का। सो यहां पर ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से the current is divided into two, into many branches. One branch flows southward in the name of Agulhas current. ये वाला क्वेश्चन upsc पहले पूछ चुकी है, आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा इस बात को। और जो अगुलहास करंट है इसके साथ जुड़ा हुआ एक और करंट है Mozambique current. One branch of the southern Indian equatorial current moves southward through the Mozambique channel known as the Mozambique current. अब देखिए ये करंट कहां पर है, ये वाला जो एरिया फिर से देख सकते हैं आप लोग, ये वाला जो आपका एरिया है इसको मोजाम्बिक चैनल कहा जाता है। तो क्योंकि इसको मोजाम्बिक चैनल कहा जाता है तो यहां पर बहने वाली धारा को हम लोग क्या बोल सकते हैं, हम लोग इसको मोजाम्बिक करंट का नाम दे सकते हैं। और दूसरे वाला जो मैडागास्कर के राइट साइड पे यानी कि मैडागास्कर के ईस्टर्न साइड पे हमें देखने को मिलता है उसको हम लोग अगुलहास करंट बोलते हैं। इस तरीके से भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि मैडागास्कर के वेस्टर्न साइड पे कौन सा करंट है और ईस्टर्न साइड पे कौन सा करंट है। तो वेस्टर्न साइड पे मोजाम्बिक करंट है और ईस्टर्न साइड पे अगुलहास करंट है, और ये दोनों के दोनों currents आगे जाकर के मर्ज कर जाते हैं और तब भी उसको अगुलहास करंट का ही नाम दिया गया है। The current joins the Agulhas current near 30 degree south latitude and moves up to the southern tip of Africa and it is ultimately diverted eastward. तो आगे जाकर इस करंट ने क्या करना है, अब आगे जाकर के ये वाला करंट आपका जो है ये घूमेगा। किधर घूमेगा? इधर को घूमेगा। और फिर हमारी कहानी शुरू हो जाती है ठंडे currents की। वो आपके सामने कहानी काफी आसान है कि हमें दो ठंडे currents देखने को मिलते हैं, एक आपका वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट, दूसरा आपका वेस्ट विंड ड्रिफ्ट। तो वेस्ट विंड ड्रिफ्ट जो कि हम पहले बात कर लेते हैं, पहले कई बार बात करके आए हैं, ये वही वाली वेस्ट विंड ड्रिफ्ट है जो कि हमें अटलांटिक में और पैसिफिक में देखने को मिली थी। And this is again influenced by your westerlies. So जो आपकी वेस्टर्लीज हैं वो इनको यहां पे इन्फ्लुएंस करती हैं। 40 डिग्री, 50 डिग्री, 60 डिग्री, ये तीनों की तीनों जगहों पे आपकी वेस्टर्लीज इनको इन्फ्लुएंस कर रही हैं, बिल्कुल सही बात है। और वही आपका वेस्ट विंड ड्रिफ्ट जो हमें पहले भी देखने को मिला था, like the Pacific and the Atlantic oceans, eastward flowing current known as west wind drift, it is also generated in the Indian Ocean. This current is produced due to the eastward blowing westerlies along 40 degree north latitude known as the roaring forties. ये वाला अगेन आपका आगे तक जाएगा। इसमें क्या होगा, जब ये आगे तक जाएगा तो इसकी भी दो यहां पर धाराएं बन जाएंगी। एक तो ये आगे को निकल जाएगा जो कि एंटर कर जाएगा किसमें, पैसिफिक महासागर में, और एक चला जाएगा ऊपर की तरफ जो कि बन जाएगा आपका वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट। ठीक है, सो बिल्कुल the second branch of the west wind drift turns southward, one branch turns northward and flows as West Australian cold current along the western coast of Australia. और ये आप देख सकते हैं, ये आपका वेस्ट विंड ड्रिफ्ट ऊपर गया और ये आपका चला गया नीचे। तो अब हमें क्या ध्यान रखना है, रूल नंबर फोर। रूल नंबर फोर हमारा क्या था? रूल नंबर फोर दोस्तों डील करता है डेजर्ट्स के साथ। और रूल नंबर फोर ये कहता था कि अगर कोई ठंडा करंट है जो कि किसी भी कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न कोस्ट पे ब्लो कर रहा है, फ्लो कर रहा है, तो उस केस में वो वहां पर क्या पैदा करेगा, डेजर्ट्स को पैदा करेगा। The West Australian current, also called as the Western Australian current, is a cool surface current of the Southern Ocean and the Southern Indian Ocean. जैसे ही ये करंट अप्रोच करता है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया को, it turns north parallel to the western coast of Australia and becomes the West Australian current. The current is responsible for increasing the dryness of the Great Australian Desert. आपको मालूम होगा, अगर आप ऑस्ट्रेलिया की geography के बारे में थोड़ा बहुत जानते होंगे तो ऑस्ट्रेलिया का जो ये वाला पार्ट है ना, मोस्टली ये सारा का सारा पार्ट इनफैक्ट ये बहुत बड़ा डेजर्ट माना जाता है। It is also called as the Great Australian Desert. इसमें आपको छोटे छोटे कई सारे डेजर्ट देखने को मिलते हैं। देखिए, the Great Victorian Desert, the Gibson Desert, the Great Sandy Desert, the Tanami Desert, the Simpson Desert, ये सारे के सारा जो पार्ट है ना ऑस्ट्रेलिया का, ये डेजर्ट्स का एरिया ही माना जाता है। ऑस्ट्रेलिया में आपकी जो ऐसा मान लीजिए कि जहां पर जो भी लोग रहते हैं ना, वो मोस्टली कोस्टल इलाकों में ही आपको लोग देखने को मिलते हैं। बाकी इलाकों में तो ऑस्ट्रेलिया मोस्टली आपका एक डेजर्ट का ही कॉन्टिनेंट माना जाता है। और यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर आपका ठंडा करंट इस तरीके से आया, ठंडा करंट आएगा तो इसका हमें ड्राइनेस यहाँ पर देखने को मिलेगा। एंड जी हाँ, वही देखने को मिल रहा है, पूरा का पूरा पार्ट इसने यहाँ पर एक डेजर्ट के रूप में तब्दील करवा दिया है। सो ये सदर्न इंडियन ocean की कहानी काफी सिंपल है। नॉर्दर्न की थोड़ी मुश्किल थी, वो मैंने आपको समझा दी कि उसमें क्या कहानी आपको फॉलो करनी है, किस तरीके से आपको समझना है। वही चीज आपको एग्जामिनेशन में पूछी जाएगी। सदर्न में तो आपको केवल इतना पूछा जाएगा कि इसके जो currents हैं वो कौन से कौन से हैं, और वो currents मैं आपको फिर से एक बार रिवाइज करा देता हूं। नंबर वन करंट आपका south equatorial current, number two current आपका बनता है Mozambique current, number three current आपका बनता है Agulhas current, number four current बनता है west wind drift, and number five current बनता है दोस्तों Australia current, also called as the West Australia current. ठीक है, और ऊपर आपको क्या ध्यान रखना है, दो currents आपके बनते हैं, एक करंट बनता है साउथ वेस्ट मानसून करंट और दूसरा करंट बनता है north east monsoon current. That's it. इतनी कहानी अगर आपको समझ गए तो आपके पूरे के पूरे currents की जो यहाँ पे हमारी कहानी है वो खत्म हो जाती है। हम आगे आने वाले लेक्चर्स में दो और चीजों की डिस्कशन आपके साथ करने वाले हैं। एक है सार्गोस, सारगोसा सी के बारे में और दूसरा है आपका काउंटर इक्वेटोरियल करंट के बारे में। उन दोनों चीजों को लेकर सेपरेटली upsc क्वेश्चंस पूछ चुकी है एंड दैट इज वाई हम उनके बारे में चर्चा भी वहां पर करने वाले हैं। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, pathfinder आपके लिए लाया है अग्निपथ बैच, जो कि इंडिया का सबसे अफोर्डेबल, सबसे कॉम्प्रिहेंसिव बैच है।
केवल और केवल आठ हजार रुपए में आपकी प्रीलिम्स और मेंस दोनों की तैयारी करवाई जा रही है, जिसमें कि आपको नौ सौ से भी अधिक घंटे की लाइव क्लासेस अवेलेबल करवाई जा रही हैं। This also includes test series, आपको इसके लिए अलग से एनरोल नहीं करना है, इसी प्राइस में आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जा रही है। अगर आप लोग प्रीलिम्स क्लियर करते हैं, मेंस मेंटोरशिप आपको करवाई जाएगी ब्यूरोक्रेट्स के द्वारा। अगर आप लोग मेंस क्लियर करते हैं तो इंटरव्यू गाइडेंस देने का भी इसमें वादा हम लोग आपको कर रहे हैं, कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट वो आपको अवेलेबल करवाया जाएगा। और ये बैच हिंदी में भी अवेलेबल है। Pathfinder Bodh Hindi batch launch कर दिया गया है मात्र आठ हजार रुपए में, जिसमें कि अगेन आपको सारी सिमिलर ऑफरिंग्स यहाँ पर भी दी जा रही हैं। अगर आप लोग केवल टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं मात्र तीन हजार रुपए में। इंडिविजुअल टेस्ट सीरीज आपको प्रीलिम्स की मिलती है और मात्र तीन हजार रुपए में ही आपको टेस्ट सीरीज यहाँ पर मेंस की मिल जाती है। इसमें दोस्तों आपको कोई भी हमारा प्रोडक्ट परचेज करना है तो जस्ट इंश्योर कि आप लोग अनी upsc कोड का इस्तेमाल कर रहे हैं और आपको ये वाले प्राइसेस अवेलेबल हो जाएंगे।